क्या आप बता सकते हैं कि अमेरिका के महामहिम डोनाल्ड ट्रंप किस प्रजाति से हैं? या फिर उत्तरी कोरिया के तानाशाह नेता किम जोंग किस मानव प्रजाति से बिलोंग करते हैं? उतना छोड़िए, क्या आप यह बता सकते हैं कि हमारे अमित शाह जी किस प्रजाति से हैं, या फिर कांग्रेस के युवा नेता राहुल गांधी जी किस प्रजाति से हैं और उनकी माता श्री सोनिया गांधी जी किस प्रजाति से हैं? या फिर क्या आप खुद के बारे में बता सकते हैं कि आप किस प्रजाति से बिलोंग करते हैं? चलिए, अगर आपको मालूम हो तो अच्छी बात है, कमेंट बॉक्स में आप लिख के दें इन सारे को जवाब, और नहीं तो बने रहिए मेरे साथ। मैं आशुतोष, स्वागत है आप सभी का GeoCentric में। और आज हम ऐसे ही बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत रोचक विषय पे बात करेंगे। जी हाँ, आज हम जानेंगे हमारी, कहने का तात्पर्य हम सभी मीन्स मानव जाति के उत्पत्ति के विषय में। हम जानेंगे कि कैसे देहाती भाषा में कहूँ तो हम एक बंदर से वर्तमान मनुष्य के शेप में आए, या फिर पढ़े लिखे की भाषा में कहूँ तो कैसे एक एप से हम प्रेजेंट डे जो Homosapiens सेपियंस है, मीन्स मानव है, वर्तमान हम जैसे दिखते हैं इस तरह से दिखने लगे। ओके, तो कैसे एक बंदर एक एप ओके मनुष्य के रूप में कन्वर्ट हो गया, उनका स्ट्रक्चर, उनके फंक्शंस, ओके, और कितना वक्त लगा इन सभी में। और दूसरी बात हम जानेंगे अपने पैतृक घर के बारे में। जी हाँ, पैतृक घर का तात्पर्य यह नहीं कि आपका या मेरा पैतृक घर जहाँ जन्म हुआ वहाँ, पूरे मानव सभ्यता के पैतृक घर के बारे में हम बात करेंगे। कहाँ से पूरी मानव जाति की उत्पत्ति हुई, उद्भव कहाँ से हुआ, उनका Evolution कहाँ से हुआ। So we will talk about the evolution of man and how much time it takes to convert an ape to a present day man. Okay, तो कहने का मतलब है हम अपने रोचक इतिहास को आप और हम मिलके जानेंगे आज इस वीडियो में, और आगे कंटिन्यू रखेंगे इस वीडियो को। नेक्स्ट वीडियोज़ में भी हम बात करेंगे, अभी दो तीन वीडियोज़ इस पे मैं बनाऊंगा और इसमें हम बात करेंगे आगे भी। जो हम जो मनुष्य हैं, मनुष्य एक जाति स्पेसीज, उसमें इतनी विभिन्नताएं क्यों पाई जाती हैं और उन विविधताओं के आधार पर एक जाति को, एक स्पेसीज को कैसे कई उपजातियों में, मीन्स कई रेसेज में क्लासिफाई किया गया, किन किन विद्वानों के द्वारा, और कौन कौन से क्राइटेरियाज, पैरामीटर्स रखे गए उन क्लासिफिकेशंस के, और फिर मनुष्य, एक ही मनुष्य के कई सारे उपजातियों के भौगोलिक वितरण का स्पेशल डिस्ट्रीब्यूशन की भी हम बात करेंगे, जानेंगे उसे भी। तो इन पूरे क्रम में आप ज़रूर बने रहिए मेरे साथ, क्योंकि यह लेक्चर बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही रोचक है और न केवल कंपटीशन के लिए, न केवल एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से, बल्कि हम सभी को अपना इतिहास तो जानने का अधिकार भी है और हमारा कर्तव्य भी बनता बनता है कि हम अपने इतिहास को जानें, और ख़ास करके तब जब हमारा इतिहास इतना रोचक है। तो चलिए बात करते हैं हम सबसे पहले अपने बंदर से मानव बनने के क्रम को, ठीक है। और दूसरी बात तरफ हम बात करेंगे हमारे उद्भव, cradle place means cradle of human civilization या फिर मैन की हम बात करेंगे। हमारा पलना जगह मीन्स हमारा जो उद्भव रहा है उस वह ग्लोब पे, पृथ्वी पे किस स्थान पे हुआ है, हमारा पैतृक घर किस स्थान पे है, ठीक है। तो पहले इन सभी को जानने से पहले एक नज़र हम डालते हैं पृथ्वी के इतिहास पर, ठीक है। Evolution of Earth, क्योंकि Evolution ऑफ मैन के से पहले यह जानना जरूरी है कि इस पृथ्वी का संक्षिप्त इतिहास के बारे में हम जान लें, कितना लंबा काल रहा है अभी तक इस पृथ्वी का, ठीक है, उसकी उत्पत्ति से लेकर अभी तक। तो मैं बता दूं कि एक बड़े विस्फोट से, और वह विस्फोट हुआ था एक बहुत ही जो गैसियस पिंड, ओके, गैसियस जो है बॉल नेबुला से एक में एक विस्फोट हुआ था, एक ह्यूज विस्फोट which is called big bang, okay. तो इस बिग बैंग से 13 billion years ago, 13 billion years ago you can just assume, ठीक है, तो 13 अरब साल पहले जो है आपके, आप कह सकते हैं कि एक पिंड था इस यूनिवर्स में, एक जो है आपका छोटा सा, जिसका कहा जाता है जो मास बहुत ज़्यादा था, बट जो उसका वॉल्यूम, सॉरी, जो आपका एक पॉइंट पे कॉन्सेंट्रेटेड वो सारा मास था, ठीक है, ह्यूज डेंसिटी, ह्यूज मास, ठीक है। लेकिन जो है अगर हम साइज़ में बात करें तो एक बहुत ही स्मॉल साइज़ का एक जो है आपका गैसियस बॉल था, ओके। और फिर सडनली उसमें एक बहुत ही ह्यूज विस्फोट हुआ, ब्लास्ट हुआ, एक बिग बैंग, एक बिग नॉइज़ के साथ, ओके। और इस प्रोसेस को ही बिग बैंग कहा जाता है, ओके। जॉर्ज लेमेटियर ने इस कॉन्सेप्ट दिया था बिग बैंग का सिद्धांत, ओके। और उसका कहना यही था कि यह एक यूनिवर्सल एक्सपेंस का और जो है आपका थियरी है, बिग बैंग थियरी, ओके। इसमें कहा गया है यूनिवर्स एक्सपेंडिंग नेचर का, एक्सपेंड कर रहा है। एक छोटे से सेंटर में बिग बैंग के बाद वो कंटिन्यूअस जो है उसके जो मैटर्स हैं वो यूनिवर्स में मीन्स वो एक्सपैंड कर रहा है, फैल रहा है, और इसलिए इसको बिग बैंग को एक्सपेंडिंग यूनिवर्स थियरी भी कहा जाता है, ठीक है ना। तो कितने वर्ष पहले?
चौदह okay billion year ago, sorry thirteen billion years ago. तो थर्टीन बिलियन ईयर्स अगो जो है बिग बैंग हुआ और उसके बाद ये मैटर्स जो है वो एक जो पॉइंट पे कॉन्सेंट्रेटेड था वो जो है वो तेज़ी से फैलने लगा दूर, ठीक है। जिस तरह से आप एक गुब्बारे को फुलाइए और वो फैलने लगता है, उसी तरह वो मैटर्स भी फैलने लगे। फिर उनके बीच में जो है आपके गुरुत्वाकर्षण बलों के कारण वो कई सारे जो है आपके झुंडों में बंटने लगे, विच इज कॉल्ड गैलेक्सीज। तो उसके बाद गैलेक्सीज के फॉर्मेशन हुए, ठीक है। जो galaxy is what, a group of a cluster of stars, okay, जो कि एक स्पाइरल शेप में जो है आपके कहीं ना कहीं अरेंज्ड होते हैं। तो ऐसे जो है कई सारे गैलेक्सीज बने फिर यूनिवर्स में, और फिर उन गैलेक्सीज के मैटर्स जो है कई पॉइंट पे कॉन्सेंट्रेट होने की वजह से कॉन्सेंट्रेट होने की वजह से फिर उन गैलेक्सीज में कई सारे सोलर सिस्टम जैसे कई सारे सिस्टम बने, ओके। और उन सिस्टम में से एक जो हमारा जो है मिल्की वे गैलेक्सी हमारी गैलेक्सी है, मीन्स अर्थ की, अर्थ जिस गैलेक्सी का पार्ट है वो क्या है, मिल्की वे गैलेक्सी, ओके। तो मिलियन ऑफ जो है आपके मिलियंस ऑफ गैलेक्सीज हैं इस यूनिवर्स में, और एक गैलेक्सी में मिलियंस ऑफ स्टार्स होते हैं, ओके। तो आप समझ सकते हैं मिल्की वे गैलेक्सी जो मिलियंस ऑफ स्टार्स है, उन मिलियंस ऑफ स्टार्स में से एक स्टार हमारा सन है, और एक सन का की फैमिली को आप जानते हैं जिसको कि हम सोलर सिस्टम कहते हैं। उसमें हमारे जो हैं आपके पहले तो नाइन प्लैनेट्स थे, लेकिन जो है उसमें जो है संशोधन हुआ, अब केवल जो है एट प्लैनेट्स हैं, ओके। तो एट प्लैनेट्स की अगर हम बात करें तो क्रम से अगर देखें तो मरकरी सन के सबसे करीब है, उसके बाद वेनस, फिर अर्थ, फिर मार्स, एंड then Mars के बाद कई सारे जो है आपके एस्टेरॉइड्स मिल जाएंगे, उन, उनकी एक बेल्ट है, ओके, क्षुद्र तारा जिसे हम कहते हैं। उसके बाद जो है एस्टेरॉइड्स के बाद फिर जुपिटर, फिर then Saturn, then Uranus, then Neptune. तो ये जो है एक जो है आपके एक क्रम से अरेंज्ड जो है प्लैनेट्स हैं, ओके। तो इन प्लैनेट्स और एस्टेरॉइड्स को मिलाकर और साथ ही साथ कई सारे कॉमेट्स भी होते हैं, ओके, पुच्छल तारा, ओके, मेटेराइट्स होते हैं जो कि कभी-कभी अर्थ के ग्रेविटी में आ जाने से वो अर्थ सरफेस पे या फिर ओशन सरफेस पे गिर भी जाता है, जिससे कि कई बार जो है आपके अर्थक्वेक या फिर जो है सुनामी टाइप के जो है सिचुएशंस भी क्रिएट होते हैं, ओके। तो ऐसे सारी जो है आपके सेलेस्टियल बॉडीज़ को मिला के इंक्लूडिंग सन, सन की एक फैमिली है, ओके, जिसका कि हेड कौन है, सन है, ओके। और रिमेनिंग जो है आपके स्टार्स जो है मीन्स प्लैनेट्स वो सन के राउंड जो है वो रिवॉल्यूशन करते हैं, ओके, रिवॉल्व करते हैं। और उसके बाद जो है हर जो है कई सारे जो है प्लैनेट्स के अपने अपने क्या हैं, में सैटेलाइट्स भी हैं लाइक अर्थ के का मून, ओके। तो ऐसे जो है सभी सेलेस्टियल बॉडीज़ को मिला के सोलर सिस्टम बनता है, ओके। तो आप समझ सकते हैं कि इस यूनिवर्स में मिलियंस ऑफ जो है गैलेक्सीज हैं, ठीक है, एंड जो है एक गैलेक्सी जो मिलियंस ऑफ स्टार्स हैं, उन स्टार में से एकमात्र हमारा सन है, और फिर एक सन की जो एक फैमिली है वो इतनी बड़ी है जो कि अभी तक हम उसे जो है पूरी तरह से डिस्कवर नहीं कर पाए हैं, ठीक है। और उसका एक पार्ट अर्थ है, और अर्थ इतने ह्यूज अर्थ, ठीक है, जो कि यूनिवर्स के कंपैरिजन में देखें तो एक छोटा सा बॉल अर्थ, ठीक है, और उस पर इतनी wide varieties, millions of life species हैं उस अर्थ में, और उन मिलियंस ऑफ स्पेसीज में एक स्पेसीज ह्यूमन बीइंग भी है, ठीक है, जिसके कि हम सदस्य हैं। तो अब आप अनुमान लगा सकते हैं इस यूनिवर्स का कितना छोटा पार्ट, ठीक है, कितनी छो-, छोटी पार्ट में हम कंसिस्टेड हैं, ठीक है। तो अब देखिए बात आती है 13 बिलियन ईयर्स पहले बिग बैंग से जो है यूनिवर्स एक्सपैंड करना शुरू हुआ, क्लस्टर्स हुए, गैलेक्सीज बने, गैलेक्सीज के बाद जो है स्टार्स का फॉर्मेशन हुआ गैसेस के जो है आपके क्लस्टरिंग से, और स्टार्स के फॉर्मेशन के बाद फिर से जो है उन स्टार्स के जो है एक्सप्लोजन से जो है फिर उन स्टार्स के जो है आपके फैमिलीज बने, मीन्स प्लैनेट्स बने, और फिर अर्थ का जो है Evolution माना जाता है अबाउट 5.5 जो है आपके और 5 बिलियन ईयर अगो के अप्रॉक्स, ठीक है। तो 5 बिलियन वर्ष पूर्व जो है आपका पृथ्वी की उत्पत्ति हुई। तो 13 बिलियन ईयर्स अगो जो है आपके बिग बैंग से जो है यूनिवर्स एक्सपैंड करना शुरू हुआ था, और इट टुक्स जो है about how much, about 8 billion years, okay, to form earth, ठीक है ना। तो 5 बिलियन ईयर्स अगो के आसपास जो अर्थ का फॉर्मेशन होता है, और फिर अर्थ के का फॉर्मेशन जब होता है तो इनिशियल स्टेज में पृथ्वी कैसा था, आज जैसा दिख रहा है वैसा नहीं था। इनिशियल स्टेज में पृथ्वी, earth was simply a hot, okay, means a ball of hot gas, okay. तो हॉट गैसेस का एक बॉल था केवल अर्थ, लेकिन ग्रेजुअली वो कूल होता चला गया, आउटर लेयर जो है एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में आने के साथ वो कूल होता चला गया। अब जब कूल हुआ बॉडी तो क्या होगा, वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ठीक है। तो अर्थ भी कॉन्ट्रैक्ट सिकुड़ने लगा फिर धीरे धीरे। फिर जो क्या हुआ, जो गैसियस जो है आपके एलिमेंट्स थे वो कन्वर्ट होने लगे किसमें, कुछ तो आपका वेपर का फॉर्म में जो है आपका कन्वर्ट हुआ, और फिर वहीं जो है आपका जो है आपके वेपर के फॉर्म में कन्वर्ट होके और फिर धीरे धीरे जो है फिर आपका कंडेंसेशन हुआ, और फिर जो है प्रेसिपिटेशन हुआ, और वहीं साथ साथ जो है आपके अंदर के जो मटेरियल्स थे अर्थ के, आउटर लेयर तो क्रस्ट के फॉर्म में वो सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट होने लगा, लेकिन अंदर का जो है हॉट लेयर था वो जो है आपके धीरे धीरे काफ़ी टाइम लगा। आज भी आपको पता है इंटीरियर ऑफ द अर्थ जब आप पढ़ोगे तो sial, sima and nife means crust, mantle and core. तो क्रस्ट सॉलिड लेयर है, वहीं मेंटल क्या है, सेमी लिक्विड और लिक्विड स्टेज में है आज भी, और हॉट स्टेट में है, ठीक है। और वहीं जब कोर में जाएंगे तो हॉट है, बट वो जो है आपके सॉलिड स्टेट में है। क्यों? Due to heavy pressure and temperature, ठीक है। एक्सेस प्रेशर के वजह से वो सॉलिड फॉर्म में है। लेकिन यहाँ जो है आपका जब एक गैसियस जो है बॉल वो धीरे धीरे मीन्स कूल होने लगा और कूल होने के साथ जो है कॉन्ट्रैक्ट होने लगा, सिकुड़ने लगा, तो उसके जो मै, जो मैटर्स थे वो अपने वेट के अकॉर्डिंग जो है अपना प्लेस ढूँढने लगे। मीन्स एक पॉइंट पे जो है जो सबसे हैवियर मैटर जो था वो सबसे सेंट्रल पॉइंट पे कॉन्सेंट्रेट होने लगे। तो हैवियर मैटर क्या था, like iron, okay, ferrous and nickel, इसलिए नीफे जो है आपका कोर जो है उसको कहा गया, क्योंकि वहाँ निकल एंड फेरस का कॉन्सेंट्रेशन कोर में सबसे ज़्यादा है। और आपको पता है जो फेरस आयरन हो या निकल हो ये हैवियर एलिमेंट्स हैं, ठीक है। इसलिए हैवियर क्या करेगा एलिमेंट्स, सबसे पहले सबसे अंदर का मीन्स कोर का जो पोर्शन होगा वहाँ जाके बैठ जाएगा, ठीक है। उसके बाद उससे जो जो है आपके लाइटर एलिमेंट्स हैं वो उसके ऊपर बैठेगा और सबसे लाइटर एलिमेंट सबसे ऊपर बैठेगा, लाइक कि एल्यूमिनियम, सिलिका एंड एल्यूमिनियम। इसलिए अपर जो आपके क्रस्ट का को हम क्या कहते हैं, सियाल, सिलिका प्लस एल्यूमिनियम, बीच का जो है सीमा सिलिका प्लस मैग्नीशियम और अंदर का नीफे, निकल एंड फेरस। तो इस तरह से अर्थ जो है थ्री डिफरेंट लेयर्स में अर्थ का फॉर्मेशन हुआ। अब जो मैंने कहा अर्थ का फॉर्मेशन हुआ, अपर लेयर जो है आपका वो कूल होता गया, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट होता गया, तो उसमें क्या हुआ, फिर कई सारे जो है आपके डिप्स बने, कई सारे जो है आपके बेसिन्स, बेसिन नुमा स्ट्रक्चर बना अर्थ पे। और अर्थ जो आपको राउंड दिखता है वो वैसा राउंड है नहीं। स्केलेटन अगर अर्थ का देखेंगे स्ट्रक्चर, वो राउंड तो इसलिए दिखता है क्योंकि एक जो है ओशन और ह्यूज ओशन जो है आपके बॉडी की वजह से, चूंकि वाटर है और वाटर का जो अपर लेयर जो होगा मीन सरफेस ऊपर का, वो हमेशा जो है एक कांस्टेंट हाइट का ही होगा, उसमें वेरिएशंस नहीं मिलेंगे। लेकिन लोअर बॉटम में जो है आपके रिलीफ में वेरिएशंस हैं, ठीक है। तो इस तरह से अगर देखें तो अर्थ जो है कंप्लीट जो है राउंड शेप या स्फेरिकल शेप ना होकर वो उबड़ खाबड़ है, ठीक है, अप्स एंड डाउन्स हैं कई सारे। लेकिन तो उसी अप, अप्स एंड डाउन्स में क्या हुआ, जब जो है फिर वॉल्केनिक इरप्शन हुआ, चूँकि कॉन्ट्रैक्ट हो रहा अर्थ, कॉन्ट्रैक्शन के दौरान कई बार क्रैक्स भी हुए, उन क्रैक्स से अंदर का जो है मॉल्टन मटेरियल जो था आपका मीन्स हॉट मैग्मा, वो बाहर निकला। वो जैसे बाहर निकला कि वो जो हॉट गैसेस थे, ठीक है, उसमें जो वाटर वेपर था अंदर से चूंकि निकल रहा है तो मॉइस्चर कंटेंट भी है, वो water vapour cool and condense होके फिर ऊपर जाने के बाद कंडेंस होके रेन वाटर के रूप में फिर से अर्थ सरफेस पर गिरने लगा। इस तरह से प्रेसिपिटेशन स्टार्ट हुआ और उस प्रेसिपिटेशन के कंटिन्यूअस प्रोसेस से क्या हुआ, जो डिप्स थे, बेसिनुमा स्ट्रक्चर, जो गड्ढे थे अर्थ सरफेस पे कई जगह, वो क्या हुआ, भरने लगा पानी से, और इस तरह से ओशन का फॉर्मेशन हुआ, ठीक है। तो एक ह्यूज ओशन का फॉर्मेशन हुआ था, दैट वाज कॉल्ड पेंथालासा, ठीक है। और उसी तरह एक ह्यूज कॉन्टिनेंट भी था अर्ली स्टेज में, दैट वाज कॉल्ड पेंजिया। तो अभी जो ये सात महादेश महाद्वीप देखने को मिलते हैं आपको, ये क्या थे, एक समय में सारे एक थे। बिफोर क्रेटेशियस एज जो है एक समय में ये सारे जो एक थे और एक ह्यूज कॉन्टिनेंट जिसको कि हम पेंजिया कहते थे, और एक ह्यूज जो है केवल आपके महासागर भी था जिसको हम पैंथालासा कहते थे, ठीक है। तो इस तरह से पेंजिया एंड पैंथालासा अर्थ पे दो भाग था, एक पानी का, एक स्थल खंड का, ओके। फिर धीरे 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 इस पेंजिया में, ओके, स्ट्रेस पड़ने के कारण, चूँकि जो है ये कॉन्टिनेंट जो है नीचे जो है प्लेट्स पे जो है कहीं ना कहीं वो बेस्ड है, तो उसमें डिस्प्लेसमेंट होता रहता है और उसी डिस्प्लेसमेंट होने के वजह से ये डिटेल प्रोसेस है, आगे की किसी वीडियो में उसको पूरी तरह से कम्प्लीटली बताऊंगा क्या है ये continental drift theory, okay, plate tectonic theory, okay, it will take more time, that's why अभी मैं आपको ब्रीफ में बस बता रहा हूँ हिस्ट्री के तौर पर। तो फिर क्या हुआ, जो स्ट्रेस पड़ने के कारण पेंजिया पे, स्थलखंड पे वो कई भागों में बट गया और फिर एक दूसरे से अलग होता चला गया, मूव करता चला गया, ठीक है। तो पेंजिया का जो पोजीशन था मैं आपको बता दूं, जो अफ्रीका, अफ्रीका पेरेंटल जो है कॉन्टिनेंट कहलाता है क्योंकि वह अपने स्थान पर स्थिर है। बाकी जो महाद्वीप हैं वो अफ्रीका से टूट कर और फिर उससे अलग होते चले गए, ठीक है। लाइक इंडियन कॉन्टिनेंट अफ्रीका से टूट के, ईस्टर्न पार्ट ऑफ अफ्रीका से टूट के वो नॉर्थ ईस्ट साइड में जो है वो ड्रिफ्ट करने लगा, साउथ की तरफ ऑस्ट्रेलिया ड्रिफ्ट करने लगा, उसी में बीच में मेडागास्कर छूट गया, ठीक है ना, मॉरिशस छूट गया। और उसी तरह वेस्ट में हम बात करें तो उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका अलग होकर वेस्टवर्ड मूव किया, और उत्तर की तरफ हम देखें तो यूरोप मूव किया और बीच में टेथिस सागर का फॉर्मेशन हो गया। वहीं फिर बाद में जो है आपका उसी टेथिस सागर के बीच में लगातार क्या हुआ, इधर से इंडियन प्लेट मूव कर रही थी, उधर से यूरेशियन प्लेट मूव कर रहा था, जिसको कि अंगारा लैंड कहते हैं। जो उत्तर से दक्षिण की तरफ जो है फ्लोट कर रहा था उसको हम अंगारा लैंड, और जो दक्षिण से उत्तर की तरफ साउथ टू नॉर्थ जो है ड्रिफ्ट कर रहा था जो लैंड, उसको हम गोंडवाना लैंड कहते थे। इसलिए इंडिया का जो पेनिनसुलर इंडिया का पार्ट है उसको हम गोंडवाना लैंड भी कहते हैं, ठीक है। और दोनों के पास आने के क्रम में क्या हुआ, जो रेनफॉल वगैरह होने के कारण जो स्ट्रीम्स थी, जो उस समय भी नदियां थी, वो जो है दोनों स्थल खंडों को इरोड करके, अपरदित करके और बीच के टेथिस सागर में मिलियंस ऑफ ईयर्स तक जो है सेडिमेंट्स को जमा करते गए, करते गए, करते गए, और वो अवसाद की एक मोटी परत जो है बनती चली गई, ठीक है। और फिर जब प्लेट और पास आए तो उस इलास्टिक नेचर के जो सॉफ्ट सेडिमेंट्स थे, अवसाद था, उस पर क्या हुआ, कॉम्प्रेशनल फोर्स पड़ा, ठीक है। कॉम्प्रेशनल फोर्स की वजह से जो क्या हुआ, जो अवसाद, आप किसी एक पेज को दोनों तरफ से आप प्रेशर लगाइए तो क्या होगा, पेज वेवी नेचर में फोल्ड करेगा, करेगा, आप करके देखिए, ठीक है। सिमिलरली या फिर किसी आप रबड़ पे आप करके देखिए, ठीक है, तो आपको लगेगा। तो उसी तरह जो वो इलास्टिक नेचर का जो अवसाद था उस पर दोनों अंगारा लैंड गोंडवाना लैंड के चूँकि पास आ रहा था, एक दूसरे के समीप आ रहा था, तो दोनों से लगने वाले बल जो कॉम्प्रेशनल फोर्स जिसको कि हम कहते हैं, उस बल के वजह से क्या हुआ, तो उस अवसाद पे प्रेशर पड़ा, दबाव पड़ा और इस तरह से यंग फोल्ड माउंटेन का लाइक हिमालय, आल्प्स, इस तरह के पर्वतों का निर्माण हुआ। ठीक है, वो अवसाद धीरे धीरे क्या हुआ, लिफ्ट करता गया, अपलिफ्टमेंट के कारण फोल्ड माउंटेन का फॉर्मेशन हुआ। ठीक है ना, तो इस तरह से हिमालय का फॉर्मेशन हुआ, यूरोप में आल्प्स का फॉर्मेशन हुआ, उधर अमेरिका, उत्तरी अमेरिका में रॉकीज का फॉर्मेशन हुआ, दक्षिणी अमेरिका में एंडीज का फॉर्मेशन हुआ। तो ये जो है आपके रिसेंट यंग फोल्डेड माउंटेन कहलाते हैं। ऐसी बात नहीं इससे पहले पर्वतों का निर्माण नहीं हुआ था। पर्वत निर्माण की अगर हम बात करें तो इसके भी अपने इतिहास हैं। सबसे पहला पर्वत निर्माण का कब हुआ था, ठीक है, Caledonian Mountain Building उसको कहा जाता है फेज, और वो हुआ था सिलूरियन एंड डेवोनियन टाइम में। ठीक है, सिलूरियन एंड डेवोनियन, ये मैं आपको बता दूं जो ये Paleozoic एरा में है, अभी हम बात करेंगे एक एक करके। ठीक है, और उस टाइम में उसका हुआ था। फिर दूसरा जो पर्वत निर्माण का काल कहा जाता है Hercenian, जो कि कार्बोनिफेरस जो है, सॉरी एंड पर्मियन एज में हुआ था। ठीक है, और उसका थर्ड जो है Alpine, जो कि यंग फोल्डेड माउंटेन का फेज भी कहा जाता है, ये आपके टर्सरी फेज में हुआ, जिसमें कि हिमालय, एंडीज, आल्प्स, ओके, ये सारे जो है आपके माउंटेन रेंजेस का फॉर्मेशन हुआ। तो इस तरह से जो है हम देखें तो अर्थ पे क्रिटेशस टाइम में जो है आपका पीरियड में ये अर्थ कई भाग में बढ़ गया। और वर्तमान में जो अगर हम देखते हैं महादेश का की स्थिति, सात महादेश की, ठीक है, फिर महासागरों की, तो इनकी जो स्थिति हम देखते हैं ये मिलियंस ऑफ ईयर्स लग गए प्रेजेंट शेप में आने में। ठीक है, तो अर्थ का फॉर्मेशन कब हुआ, फाइव बिलियन ईयर्स अगो अबाउट। ठीक है, कहीं आप उसको 4.5 भी पढ़ेंगे, कहीं 5 भी पढ़ेंगे, तो इसका फॉर्मेशन हुआ। अब देखिए अर्थ के फॉर्मेशन के बाद फिर मैंने बताया एक huge continent and huge ocean का फॉर्मेशन हुआ, प्रेसिपिटेशन कैसे स्टार्ट हुआ आपको पता ही, मैंने बताया। ठीक है, जो अभी का एटमॉस्फेयर जो आप वातावरण पाते हैं, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, यह भी इनिशियल फेज में अर्थ का नहीं था। अर्थ के इनिशियल जिस समय अर्थ का फॉर्मेशन हुआ था उस समय गैसेस थे, लेकिन फिर क्या हुआ, सोलर विंड के प्रभाव से अर्थ का जो आउटर लेयर के गैसेस थे वो दूर हट गए। ठीक है, सोलर विंड के इन्फ्लुएंस के कारण। उसके बाद अर्थ की अपनी कोई एटमॉस्फेयर नहीं थी, लेकिन जैसे ही वॉल्केनिक इरप्शंस स्टार्ट हुए तो अंदर से, अर्थ के अंदर से जो गैसेस निकले, वेपर्स निकले, उनसे जो है अर्थ का एक अपना एटमॉस्फेयर बना। ठीक है, अर्थ की ग्रेविटी के कारण वो गैसेज बाहर नहीं जा पाया और अर्थ के अराउंड जो है एक स्फेयर के फॉर्म में वो अरेंज हो गया, डिफरेंट जो है troposphere, stratosphere, mesosphere, okay, thermosphere के फॉर्म में, और इस तरह से हमारी एक अपनी एटमॉस्फेयर बन गई, which is consist of several gases. Okay, अब देखिए, अब इंटरेस्टिंग है जो अर्थ की जो अपनी हिस्ट्री है, इसके बाद से अर्थ में जो माउंटेन्स का फॉर्मेशन स्टार्ट हुआ, लाइफ्स की बिगिनिंग हुई, पहले मेराइन जो है आपके लाइफ्स आया, मीन्स समुद्री जीव पहले आया। आपको पता है जीव की उत्पत्ति पानी से पहले मानी गई है, वो भी सलाइन वाटर से। और फिर धीरे धीरे जो है आपके समुद्र के जो तटीय क्षेत्र हैं स्थलखंड के, या फिर नदी का जहाँ पे संगम होता है मीन्स डेल्टा या एस्चुरीज रीजन, वहाँ लाइफ जो है धीरे धीरे इवॉल्व किया। और फिर उसी एस्चुरीज से होते हुए सॉल्ट वाटर से होते हुए एस्चुरीज से मुहाने में, रिवर के मुहाने में इन करके लाइफ, और फिर रिवर के अलोंग जो है वो धीरे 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 लैंड सरफेस पे लाइफ की Evolution होती है, ठीक है। तो इस क्रम में जो है हम देखते हैं जो अर्थ के इस हिस्ट्री को हम कैसे कितने भाग में बांट सकते हैं। इसको डिफरेंट एराज में, डिफरेंट इपोक्स में और डिफरेंट पीरियड्स में हम बांटते हैं। मैं आपको ब्रीफ में यहाँ बता दूं अर्थ के पूरे हिस्ट्री को, मीन्स आफ्टर द फॉर्मेशन और Evolution of Earth, अर्थ को डिफरेंट Geological Time Periods में क्लासीफाई किया गया है, ठीक है। उनके फॉसिल्स के हिस्ट्री के बेसिस पर कार्बन डेटिंग का सहायता लिया गया, सेडिमेंटेशन प्रोसेस के थ्रू जो है पता किया गया। तो ऐसे कई सारे जो है विधियों के द्वारा अर्थ की हिस्ट्री को जानने की कोशिश की गई और अर्थ को डिफरेंट जियोलॉजिकल पीरियड्स में इस तरह से बांटा गया है। इसके जो इतिहास रही काफ़ी लंबी रही है। मैंने कहा अर्थ का Evolution जब हुआ उसके बाद देखिए फर्स्ट जो फेज माना जाता है Geological Time Period, जहाँ तक का एविडेंस हमें मिला है वह है Azoic या Archean, ठीक है। यह जो है 800 मिलियन ईयर्स अगो यह पीरियड माना जाता है। 800 मिलियन वर्ष पहले, एक मिलियन वर्ष में कितने साल होंगे? 10 लाख साल, ठीक है। तो 800 मिलियन ईयर्स पहले जो है सबसे पहला फेज जियोलॉजिकल टाइम स्केल का माना जाता है Azoic या Archean. उसके बाद देखिए एराज जो है, यानी कि जिसको हम युग कहते हैं, काल कहते हैं, इस जो है कई सारे एराज, जैसे Azoic के बाद जो है आपका प्री Paleozoic, फिर Paleozoic काल एरा, फिर Mesozoic era, then Cenozoic era and then Neozoic era. इस तरह से सिक्स एराज आपको देखने को मिलेंगे। अगर Azoic का, अगर हम इसको एक सिंपल सी फॉर्मूला है याद करने का, छः जो है जियोलॉजिकल एरा को, ठीक है, AG press pale button to message the either you can say that centre और Ceno and Neo. Suppose Ceno and Neo आप अपने दो गर्लफ्रेंड को मान लीजिए, ठीक है, कोई भी किसी का नाम रख लीजिए, तो क्या रहेंगे, अजी press pale button to message the Ceno and Neo, यानी कि पीले बटन को दबाइए, ठीक है, सीनो एंड नियो को मैसेज करने के लिए। अब इससे जो है देखिए अजी means Azoic, press pre Paleozoic, pale button means pale means पीला, ठीक है, means Paleozoic, button to message Mesozoic, to message Ceno and Neo, Cenozoic and Neozoic. इस तरह से सिक्स एराज हैं, ठीक है।
अब इनके कई सारे जो है आपके इपोक्स हैं, काल हैं। एक एरा में कई सारे जो है आपके एक युग में कई सारे काल आते हैं, ठीक है। तो इस तरह से जो है हम बात करते हैं, ये जो एक मीन्स जो है आपके Archean, Archean टाइम में जो है बहुत सारे रॉक्स का फॉर्मेशन हुआ, जो कि आज जो है आपके मेटामॉर्फिक रॉक्स लाइक की जो है अगर हम बात करते हैं पेनिनसुलर इंडिया में ही तो कई सारे चट्टान जो है उस काल के निर्मित हैं। लाइफ की बात करें तो बहुत अधिक जो है यहाँ पे कोई लाइफ की जो है आपकी पॉसिबिलिटीज़ नहीं थी या फिर एग्जाम्पल्स नहीं मिलते हैं। हाँ, इसके बाद जो है जो पीरियड आता है आपका pre Paleozoic means pre Carbian का कैम्ब्रियन, तो प्री कैम्ब्रियन जो है फेज में अगर हम बात करते हैं तो उस टाइम में जो है कई सारे इनवर्टिब्रेट्स प्राणी, यानी कि जिनके पास जो है रीढ़ की हड्डी नहीं होती थी, लाइक कि जेली फिश, ठीक है, तो ऐसे जो है आपके इनवर्टिब्रेट्स जो है आपके लाइफ्स का Evolution हुआ कहाँ पे, पानी में, वो भी कहाँ, सलाइन वाटर में, ठीक है, समुद्री पानी में। और फिर उसके बाद जो है देखिए तो वो कब हुआ, प्री कैम्ब्रियन एज में, ठीक है, ये कब था, प्री Paleozoic में, पहला जो <coughs> सॉरी एरा मैंने बताया। और यह जो था देखिए Azoic मैंने बताया 800 मिलियन ईयर्स, प्री Paleozoic की बात करते हैं तो 700, यहाँ ब्रीफ में मैं बता रहा हूँ, एक एक का काल में सारे एराज का मैं आपको पीरियड बताता रहा हूँ। तो प्री Paleozoic जो है आपका 700 मिलियन ईयर्स अगो उसका काल है, ठीक है। उसके बाद देखिए 100 साल तक लगभग रहा चला pre Paleozoic era. Paleozoic era जब स्टार्ट होता है तो कब से, 600 मिलियन ईयर्स अगो से लेकर 225 मिलियन ईयर्स अगो तक चलता है। यू कैन नोट इट, ठीक है। <coughs> तो कब, यानी कि Paleozoic एरा कब से कब तक, 600 से लेकर 225 मिलियन ईयर्स अगो तक पेलियो, Paleozoic एरा चलता है। देन जो हम थर्ड की तरफ मूव करते हैं तो Mesozoic, Mesozoic 225 million years ago से लेकर और 70 मिलियन ईयर्स अगो तक Mesozoic है, 70 मिलियन वर्ष पूर्व तक Mesozoic एरा ही रहा है। और उसके बाद <coughs> Cenozoic, यानी कि Cenozoic जिसमें कि पूरा पर्वत निर्माण, यानी कि वर्तमान जो मैंने कहा, अ, अ, जो Alpine माउंटेन जो है आपके रेंजेस का जो फॉर्मेशन हुआ वो मोस्टली इसी में हुआ, Cenozoic एरा में। तो ये जो पर्वत निर्माण काल रहा है वो 70 मिलियन वर्ष से लेकर और 1 मिलियन वर्ष तक रहा है, ठीक है। तो यह जो 70 मिलियन ईयर्स अगो से लेकर 1 मिलियन ईयर्स यानी कि 10 लाख वर्ष पूर्व तक जो रहा है वो क्या रहा है, Cenozoic पर्वत निर्माण काल रहा है, ठीक है। उसके बाद देखिए 1 मिलियन ईयर्स अगो से लेकर और 10,000 वर्ष पूर्व तक, ठीक है, यानी कि 10 लाख वर्ष पूर्व से लेकर 10,000 वर्ष पूर्व तक रहा है जो है आपका सीनो जो Neozoic का कौन सा प्लिस्टोसीन काल, Neozoic को हम यानी कि सबसे जो रिसेंट जो है आपके एरा रहा है उसको हम प्लिस्टोसीन एंड जो है होमोसीन जो है में दो तरफ से हम बांटते हैं, ठीक है। तो प्लिस्टोसीन जो रहा है वो वन मिलियन यानी कि दस लाख वर्ष से लेकर दस हजार वर्ष तक, और प्लिस्टोसीन जिसको कि हम Ice Age भी कहते हैं, Ice Age के बाद जो अभी वर्तमान का युग जो चल रहा है होलोसीन, उसको कहते हैं होमोसीन, और वो जो पीरियड रहा है वो रहा है दस हजार से लेकर कहाँ तक, वर्तमान तक, ठीक है। इसलिए मानव, वर्तमान मानव जो है होमोसेपियंस की उत्पत्ति भी मानी जाती है कब, दस हजार वर्ष पूर्व से, ठीक है। तो यह जो क्रम रहा है, अब इसको जो है हम जो है एक जो है बात कर लेते हैं जो है थोड़ी थोड़ी जो है, जैसे कि हमने कहा जो प्री Paleozoic then Paleozoic आया, Azoic की हम बात छोड़ देते हैं, उसके बहुत सारे एविडेंसेज नहीं, बस ये पता है जो उसमें कई सारे जो एंशिएंट रॉक्स जो है लाइक कि जो है गोंडवाना लैंड में जो है आपके जो एंशिएंट रॉक्स थे उस टाइम में उसका फॉर्मेशन हुआ था, ठीक है। धारवाड़ वगैरह जो है रेंज की जो अगर हम बात करते हैं तो उसके बाद जो है Archean के बाद जो है प्री कैम्ब्रियन जो है फेज जो प्री Paleozoic में आया, उसमें जो है हमने कहा इन्वर्टिब्रेट्स प्राणियों का उद्भव हुआ। फिर उसके बाद जब प्री मीन्स Paleozoic एरा में हम आ, आ जाते हैं तो Paleozoic एरा के कई सारे इपोक्स हैं, ठीक है, इसके कई सारे भाग हैं। Paleozoic मैंने कहा 600 मिलियन वर्ष पहले से लेकर 225 मिलियन वर्ष पूर्व तक इसका फेज रहा है। और इसमें कौन-कौन से जो है पार्ट रहे हैं Paleozoic के। अब देखिए Paleozoic के जो पार्ट हैं वो रहे हैं Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian and Carboniferous, ठीक है, एंड पर्मियन। ये जो छह भाग रहे हैं, ठीक है। Paleozoic को आप छह खंडों में, कैम्ब्रियन, ठीक है, फिर Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous and Permian. तो ये जो है आपके छह भाग में इसको बांट सकते हैं। इसको ऐसे आप याद रख सकते हैं हमारे फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। कैसे? तो कैम्ब्रियन, कैमरा, ठीक है, कैम्ब्रियन, ऑर्डोविशियन, कैमरा ऑर्डर करने के लिए सीलू देव का परमिशन चाहिए। कैमरा ऑर्डर करने के लिए सीलू देव का परमिशन चाहिए। इस तरह से आप Paleozoic एरा के जो सिक्स एपोक्स हैं उसको आप याद रख सकते हैं। कैमरा ऑर्डर करने के लिए सीलू देव का क्या चाहिए? परमिशन चाहिए। तो camera means Cambrian, order Ordovician करने के लिए सीलू देव का, सीलू सिलूरियन देव का, ठीक है, मीन्स डेवोनियन का कार्बोनिफेरस परमिशन चाहिए, पर्मियन, ठीक है। तो इस तरह से जो ये जो रहे हैं डिफरेंट जो है आपके एपोक्स Paleozoic एरा के, इसमें जो है आपके 600 मिलियन वर्ष से पहले और से लेकर 225 मिलियन वर्ष तक, इसमें बहुत सारे जो है आपके, जैसे कि मैंने कहा पहला जो पर्वत निर्माण हुआ था वो इसी में सिलूरियन फेज में हुआ। अब देखिए फर्स्ट टाइम जो है आपके <clears throat> मेराइन लाइफ से जो फ्रेश वाटर लाइफ में जो है आपके Evolution हुआ लाइफ्स का, फ्रेश वाटर लाइफ्स का Evolution हुआ, वो सिलुरियन टाइम में ही माना जाता है, जहाँ पर कि एस्चुरीज से यानी कि जो ज्वारीय जो है आपके जो तट हैं वहाँ से इनकी, ठीक है, चूँकि ज्वार जो है एस्चुरीज वह जो है आपका अगर बात करें तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के बाद अगर हम देखें तो one of the most diversified region माना जाता है, उसे बायोलॉजिकल रीजन माना जाता है एस्चुरीज को, ठीक है, ज्वारीय तट को, क्योंकि वहाँ नदियों का मिलन होता है, संगम होता है समुद्र से, यानी कि मीठे पानी का संगम हो रहा है खारे पानी से, और ज्वार होने की वजह से वहाँ पे जो है आपका बैक बैकवॉश करंट का भी जो है इफेक्ट देखने को मिलता है, ठीक है, इस वजह से वहाँ मिक्सचर ऑफ वाटर होता है। और मैं आपको बता दूँ लाइफ का Evolution वहाँ संभव ज़्यादा है जहाँ पे इस तरह के जो है दो एडवर्स या दो से अधिक एडवर्स जो है आपके वेव्स, एडवर्स कंडीशंस जहाँ पे हो, ठीक है, और वहाँ मिक्सचर ऑफ जो है चाहे गैसेज हो या फिर जो है आपके एलिमेंट्स हो, वहाँ जो है लाइफ का Evolution ईजी होता है और वहाँ की प्रोडक्टिविटी, फर्टिलिटी भी ज़्यादा होती है। जैसे कि जितने भी आप बड़े फिशरीज बैंकेज को देखिए, चाहे डॉगर बैंक हो या फिर जो है आपके <clears throat> जो अदर जो है फिशरीज के बैंक्स हैं जहाँ पे मत्स्य उत्पादन अधिक होता है, ठीक है, तो इस ग्रैंड बैंक, डॉगर बैंक, तो यहाँ जो है क्यों होता है, क्योंकि वहाँ two different currents, one cold current and one hot current का मिक्सचर होता है, और इसलिए मिक्सचर होता है तो वहाँ जो है एक वेव जनरेट होता है, और वही जो है मिक्सचर जो है वो लाइफ के फर्टिलिटी Evolution के लिए और हेल्पफुल हो जाता है कंडीशन। तो सेम कंडीशन आपका यहाँ भी जो है ज्वारीय तट पे भी जो है जनरेट होता है, और इसलिए लाइफ जो है मेराइन से फ्रेश वाटर में जो आया वो सिलुरियन टाइम में, ठीक है, और वो भी प्लांट के थ्रू, स्पेसीज के थ्रू, ठीक है। टाइडल फॉरेस्ट आप जानते होंगे क्या होता है, उसके लिए जो है वही मिक्सचर कंडीशन जो है चाहिए होती है, जहाँ पे सेलाइन और फ्रेश वाटर दोनों का मिक्सचर होता हो, ठीक है, मिक्सिंग हो, वहाँ पे टाइडल वन, ज्वारीय वन की उत्पत्ति होती है, ठीक है। और फिर धीरे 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 जो है आपके कॉन्टिनेंटल पार्ट में लाइफ का Evolution स्टार्ट हुआ, लेकिन मैन का Evolution अभी तक नहीं हुआ है, ठीक है। इसी दौरान मैंने कहा जो इसी क्रम में जो है टू Mountain Building फेजेज आते हैं, first Caledonian, Caledonian and then Hercynian, जिसमें कि आपके जो है Hercenian टाइम में ही आपका जो ये अरावली रेंज है इंडिया का, उसका फॉर्मेशन हुआ था। Aravalli is one of the ancient जो है माउंटेन रेंज, और उसी टाइम में फिर आप कह सकते हैं ये, अ, अजंता, ओके, एंड देन जो है आपके ये, उम, सतपुरा रेंज, ये सभी का फॉर्मेशन कहीं ना कहीं जो है आपके Hercenian टाइम के थे। और जो है उस, उसके बाद जो है आपके पेंसिल्वानिया जो है आपके स्टेट्स यूएसए में आप देखिए तो वहाँ भी जो आप पाएंगे यूएसए में जो इस रेंजेस के जो है माउंटेन सीरीज देखने को मिल जाएंगे, Caledonian और Hercenian के। जो स्कैंडिनेवियन जो है आपके जो है आप, अ, कंट्रीज में आपके जो माउंटेन रेंजेज है वह भी जो है कहीं ना कहीं उस रेंज के मिल जाएंगे, ठीक है।
तो ग्रेट कैनेडियन शील्ड जो है आपका, वहाँ भी जो है आपका वो भी Caledonian Hercenian टाइम का है। तो ये जो प्राचीन जो है स्थलखंड यानी कि माउंटेन्स जो है उस पीरियड के मिलेंगे आपको। उसके बाद जो है हम बात करते हैं इसी फेज में जो कार्बोनिफेरस एज था वो जानी जाती है अपनी कोल के लिए। अच्छा, एक और बात मैं आपको बता दूं, ये जो डिफरेंट जियोलॉजिकल टाइम रहा है, हिस्ट्री रहा है, वो क्या है, लाइक कि उसकी अर्थ आप समझ जाइए तो जाना ईजी हो जाएगा। लाइक कि Paleozoic, तो पैलियो मीन्स क्या होता है, पूरा, मीन्स प्राचीन, और zoic means life. So an era okay of ancient life, जहाँ पे प्राचीन जीवन की का साक्ष्य हमें मिलता है, उद्भव जहाँ पे हुआ हो प्राचीन प्राचीनतम जीवन की, तो उसको हम कहें Paleozoic एरा, ठीक है। Mesozoic era, meso means middle और जोइक मीन्स लाइफ, तो middle era of medieval lifes, तो उसको हम Mesozoic एरा कहते हैं, ठीक है। <clears throat> Then Cenozoic, Ceno means जो आपका होता है रिसेंट, ठीक है, तो रिसेंट लाइफ का, यानी कि रिसेंट माउंटेन बिल्डिंग्स जितने भी हुए, रिसेंट लाइफ जो है Cenozoic एरा में जो है जितना भी हुआ, ठीक है, तो उस टाइम में जो है हम तो Cenozoic में मैंने जो कहा, जो Cenozoic एरा में ही जो है आप हम कहीं ना कहीं हमारी जो एंसेस्टर्स हैं, एप हो या गिबॉन हो, मंकी हो, उनका Evolution हो चुका था, इसलिए उसको क्या कहते हैं, रिसेंट जो है आपके life, era of recent life. और उसके बाद जो है Neozoic का फेज आता है, मीन्स नवीनतम, मोस्ट रिसेंट, करंट जो जिसको हम कहते हैं, उसको हम Neozoic एरा कहते हैं, ठीक है, जिसमें कि हम Homosapiens जो हैं और जो है हमारे तरह जो है कई सारे लाइफ जो आए इवॉल्व किए, उसको हम रखते हैं वर्तमान में, मीन्स Neozoic में। तो इस तरह से अपनी अपनी एक इसके नोमेनक्लेचर्स को आप जान जाएंगे तो ईजी हो जाएगा समझना। तो ठीक है, इसके बाद जो है फिर Paleozoic की बात की हम पर्मियन तक, इसी में कार्बन एज जो है कार्बोनिफेरस में कार्बन डिपोजिशन हुआ। इंडिया में जितने भी कार्बन जो है आपका डिपोजिशन के प्लेस साइट्स मिलते हैं, कहीं ना कहीं कार्बोनिफेरस टाइम में इसका जो है फॉर्मेशन हुआ था। क्रिटेशस में मैंने जो कहा आपका <clears throat> सॉरी पर्मियन में, पर्मियन में भी जो है इस तरह के लाइफ्स में और मॉडिफिकेशन हुआ, ठीक है, वहाँ भी जो है फिर रेप्टाइल्स का जो है Evolution हो चुका था तब तक, ठीक है, एम्फीबियंस का जो है आपका Evolution हो चुका था तब तक, मीन्स मेढक वगैरह का जो है आप कह सकते हैं, जो उभयचर प्राणी जो हैं। उसके बाद देखिए जब फिर आते हैं हम Mesozoic में, तो Mesozoic को हम तीन भाग में बांटते हैं, Triassic, Jurassic and Cretaceous. Triassic tri means three जो है आपके सेडिमेंटेड लेयर्स ऑफ माउंटेन जो है, यानी कि सेडिमेंटेशन के थ्री लेयर सेडिमेंटेशन का बहुत सारे यहाँ पे जो है आपके मिलते हैं एग्जाम्पल्स, यानी कि सेडिमेंट्री रॉक्स का फॉर्मेशन यहाँ स्टार्ट हो चुका था, किसमें, ट्रियासिक में, ठीक है। वहीं जुरासिक में जो है जुरासिक जूरा माउंटेन के नाम से जाना जाता है इसको, ठीक है, स्विट्जरलैंड के आसपास। तो जूरा माउंटेन की वजह से यहीं पे जुरासिक पार्क जो है आपका, आप एक मूवी देखे होंगे, तो इसी आसपास जो यहाँ पे डायनासोर के जो की का Evolution माना जाता है, मीन्स मैमल्स का Evolution हो चुका था, रेप्टाइल्स का Evolution हो चुका था।
और उनकी संख्या भी तेजी से बढ़ रही थी जुरासिक पीरियड में। और फिर क्रिटेशस, क्रिटेशस में भी जो संख्या बढ़ रही थी, लेकिन क्रिटेशस में एक बहुत बड़ा चेंज आया। क्या आया? जो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट की जब हम बात करते हैं, महाद्वीपों का विस्थापन, यानी कि जो हमने कहा पेंजिया जो था वो अर्थ के जो है मीन्स टेंशन के वजह से अर्थ क्रस्ट पे पड़ जो कंटिन्यूस पड़ रहे जो है आपका टेंशन, इंडो जो है आपका जेनेटिक फोर्सेस की वजह से पेंजिया में क्या हुआ, दरार उत्पन्न हुआ, ठीक है, क्रैक्स हुए, फॉल्ट्स फॉर्मेशन हुआ और फिर वो एक दूसरे से दूर हटने लगा। इसी क्रम में आपका जो great rift valley of Africa है, ठीक है, <clears throat> नील नदी जहाँ से उद्गम होती है वहाँ के आसपास आप देखेंगे, और रेड सी तक वो ग्रिफ्ट, ग्रेट रिफ्ट वैली का जो है एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेगा। तो उसका जो वो एक बेस्ट एग्जाम्पल है इसी ड्रिफ्ट का, ठीक है, और क्रिटेशस टाइम का। साथ ही साथ जब इंडियन प्लेट मूव कर रहा था टुवर्ड्स नॉर्थ, तो उस टाइम इसी क्रिटेशस टाइम में जो है क्या हुआ था, वहाँ भी सेंट्रल इंडिया में एक दरार पड़ा था, मीन्स क्रैक्स हुए थे, मीन्स मध्य प्रदेश और जो है गुजरात के आसपास, ठीक है, और वहाँ से फिर लावा का जो है क्या हुआ था, इरप्शन हुआ था, यानी कि लावा बाहर निकला था, अंदर का मैग्मा लावा, और फिर लावा के पठार का निर्माण हुआ, यानी कि जो ब्लैक सॉइल का प्रेजेंस हम देखते हैं इंडिया में, डेक्कन ट्रैप जिसे हम कहते हैं, उसका फॉर्मेशन उसी क्रिटेशस टाइम में हुआ था, ठीक है, जबकि स्ट्रेस पड़ने के कारण वहाँ पे दरार पड़ा और अंदर से मैग्मा का जो है इरप्शन हुआ और वो ऊपर जम गया, एक परत जो है ब्लैक सॉइल का मीन्स बेसाल्टिक सॉइल का जो है बैठ गया, और इसलिए उसको हम कहते हैं क्या, डेक्कन ट्रैप, क्योंकि वह सीढ़ी नुमा परत है, ठीक है। अब देखिए इसके बाद जो हम बात करते हैं इस तरह से जो है देखें तो इक्व-, इक्वेटोरियल रीजन में उस टाइम में जो है, या फिर जो है आपके ट्रॉपिकल और इक्वेटोरियल रीजन यानी कि विषुवत रेखा और जो कर्क रेखा के बीच में इस तरह के कई सारे वॉल्केनिक इरप्शंस हुए हैं। वहीं जो है क्रिटेशस टाइम में जो है वहाँ जो है वेस्टर्न यूरोप में भी इस तरह के कई सारे जो है क्रैक्स हुए, कई सारे वॉल्केनिक इरप्शंस हुए। तो इससे क्या हुआ, जो टेम्परेचर थी अर्थ सरफेस की इन रीजन्स में वो बढ़ने लगा, ठीक है। कई सारे यहाँ पे स्पेसीज वो माइग्रेट करने लगे, किधर, तो आर्कटिक रीजन की तरफ, टुवर्ड्स पोल, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ रहा था जो आपके इक्वेटोरियल या फिर जो आपके मिडिल लैटिट्यूड में, इसलिए वो माइग्रेट करना स्टार्ट कर दिए टुवर्ड्स पोल, ठीक है। उस टाइम की बात जहाँ तक हम कहें तो उस टाइम में इंग्लैंड जो कि आपका अभी है, वहाँ भी जो आपके बहुत सारे ट्रॉपिकल जो है आपके वेजिटेशन देखने को मिल रहे थे उस टाइम में प्रेजेंट थी। इट मीन्स कहने का मतलब वहाँ जो क्लाइमेटिक कंडीशन था ग्लोब का वो आज से काफ़ी डिफरेंट था, ठीक है। तो इसके बाद जो है जो आपके अगर हम बात करते हैं क्रिटेशस के बाद, यानी कि ट्रियासिक, जुरासिक, क्रिटेशस, क्रिटेशियस के बाद हम बात करते हैं तो आता है क्या, Mesozoic व Cenozoic, यानी कि पर्वत निर्माण काल प्रारंभ हो जाता है, Mountain Building. और Mountain Building में जो, अ, Cenozoic है इसके कई सारे फिर जो है आपकी इपोक्स हैं, लाइक कि Eocene, Oligocene, Miocene and Pliocene, यानी कि फोर डिफरेंट जो है आपके इपोक्स हैं, काल हैं इस एरा के, ठीक है। कौन कौन से? इओसीन, ये चारों जो है पर्वत निर्माण काल रहे हैं, इओसीन, ओलिगोसीन, ठीक है, और फिर मायोसीन एंड प्लायोसीन, ओके। तो इनको आप जो है याद रखिए। इओसीन में क्या हुआ था, जो सबसे फर्स्ट यानी कि इओसीन 70 मिलियन ईयर्स अगो, जहां से पर्वत निर्माण प्रारंभ हो गया था, ठीक है। इओसीन में जो आपका फर्स्ट जो है Mountain Building का आप कह सकते हैं, क्योंकि हिमालय का फॉर्मेशन यहाँ जो है स्टार्ट हो चुका था, ठीक है। यानी धीरे धीरे हिमालयन जो रीजन था टेथिस सी का, वो जैसा कि मैंने कहा अंगारा लैंड गोंडवाना लैंड के पास आने से उसमें अपलिफ्टमेंट होना स्टार्ट हो गया था, ठीक है। तो यानी कि जो अभी जो इंडो गैंगेटिक प्लेन आपको दिख रहा है, बिहार, बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, उस समय ये सब स्टेट्स थे ही नहीं। वहाँ क्या था, एक सैलो वाटर जो है आपका लैंड था, ठीक है, टेथिस सी का ही एक पार्ट था। वहीं पर धीरे धीरे एक स्थलखंड क्या हो रहा था, उठ रहा था हिमालय के तौर पर, ठीक है। और देखिए वहीं पे कहा जाता है कि कई सारे सिद्धांत मानव की उत्पत्ति को लेकर है, जिसमें से कि एक जो है ऑसबर्न का, ऑसबर्न का थियरी जो है मानव उत्पत्ति से रिलेटेड, वो ये कहता है कि मनुष्य का जो उद्गम स्थल था वो कहाँ था, वर्तमान में जो आपका बर्मा, म्यांमार है, ठीक है, वह मनुष्य का उद्गम स्थल था। हुआ क्या फिर, यानी कि और वैसे भी हिस्ट्री कहती है, जियोलॉजिकल एविडेंसेस कहता है, जो इसी इओसीन एज में, जो मैंने कहा टर्शियरी इसको पीरियड कहा जाता है, और यह किसका है, Cenozoic का, जिसको कि पर्वत जो है बिल्डिंग जो है एरा कहा जाता है, उसका फर्स्ट जो है आपका पीरियड फेज जो है वो इओसीन का है। और इस इओसीन में क्या था, जो एप गिब्बॉन का जो है आपका, सॉरी मंकी एंड गिब्बॉन, जो हमारे एंसेस्टर्स जो है हम कह सकते हैं, इनका जो Evolution हो चुका था कहाँ पे, बर्मा, म्यांमार में, ठीक है, ये इवॉल्व कर चुके थे, मीन्स मंकी एंड गिब्बॉन। और उसी टाइम में फिर जो है हिमालय का फॉर्मेशन भी धीरे धीरे स्टार्ट हो चुका था। तो कहने का मतलब अब क्या है, जो म्यांमार और बर्मा में जो है गिब्बॉन हमारे जो है मीन्स एंसेस्टर जो है वहाँ जन्म ले चुके थे, और जैसे हिमालय धीरे धीरे बढ़ना, ये ऐसा नहीं रातों रात हिमालय जो है 8850 मीटर का हो गया, ठीक है जी नहीं, ये क्रम से बढ़ा, मिलियंस ऑफ ईयर्स लगे। अब देखिए 70 मिलियन वर्ष पूर्व से स्टार्ट हुआ इओसीन फेज और 40 मिलियन वर्ष पूर्व तक रहा इओसीन, ठीक है, 70 से 40, 30 मिलियन वर्ष लगे हिमालय का फर्स्ट जो है फेज जो है ग्रेटर हिमालय के फॉर्मेशन में, ठीक है ना।
तो हिमाचल, हिमाद्री और शिवालिक आप कहते हैं ना, हिमाचल, हिमाद्री, शिवालिक। तो हिमाचल जो सबसे ऊपर का जो है, यानी कि सबसे पहला जो रेंज है हिमालय का, उसका फॉर्मेशन कितने वर्ष जो है और कितने वर्ष के बीच में हुआ? 70 मिलियन वर्ष से लेकर 40 मिलियन वर्ष तक, यानी कि 30 लाख, ठीक है। तो यानी कि 1 मिलियन 10 लाख, तो समझ सकते हैं 30 मिलियन, यानी कि 30 गुना 10 लाख वर्ष आप कर दीजिए। इतना समय लग गया, इतने लाख वर्ष लग गए एकमात्र हिमाचल के फॉर्मेशन में। और इस दौरान ही इतने लाख वर्ष तक आप समझ सकते हैं, आप सोचते होंगे कैसे बंदर से हम बन गए मानव। तो सोचिए आप अपने जनरेशन में इतने सारे चेंजेस देख लिए, ठीक है। आप पिछले 25 साल में, पिछले 15 साल में, 20 साल में आपने देख लिया एक नोकिया की एक जो है केवल जो है आपका जहाँ पे इनकमिंग भी जो है आपका चार्ज लगता था, आज सब कुछ फ्री, वाईफाई फ्री, और इंटरनेट इतनी सस्ती हो गई, आप कहाँ से कहाँ उड़ने लगे, चलने लगे। तो इतनी जो है रैपिड, इतना रैपिड जो है चेंजेस आपने पा लिया अपने केवल इस छोटे से एज में, 15 इयर्स 20 इयर्स में आपने देख लिया। तो सोचिए जो आखिर इतने मिलियन ईयर्स तक, यानी 30 मिलियन ईयर्स तक जो है आपके के फेज में क्या-क्या बदला होगा, कितना कुछ परिवर्तन हो गया होगा। और इस तरह से जो है क्या हुआ, जो उस टाइम जब हिमालय का धीरे-धीरे उत्थान हो रहा था तो वहाँ के गिब्बोन्स, जो कि उसमें भी बहुत तरह के जो है क्लाइमेटिक इन्फ्लुएंस के कारण जो उनके हेरिडिटी में जेनेटिक जो है आपके चेंजेस होते रहे होंगे, होते रहे होंगे। लेकिन जब जैसे जैसे हिमालय का उत्थान हुआ तो ऑसबर्न का ये कहना है जो ये जो क्रेडल ऑफ सिविलाइजेशन था म्यांमार और बर्मा, जहाँ पे ये गिबॉन्स की उत्पत्ति हुई थी, और फिर धीरे धीरे क्या हुआ, जैसे जैसे हिमालय का उत्थान हुआ ये माइग्रेट करना स्टार्ट कर दिए। क्योंकि सपोज कि आज आप जहाँ रह रहे हैं वहाँ पे पर्वत निर्माण प्रारंभ हो जाए, वो स्थल धीरे धीरे ऊपर उठने लगे, वहाँ पे कई बार जो है ज्वालामुखी विस्फोट हो जाए, तो आप क्या वहाँ रहेंगे? नहीं रहेंगे। आप क्या करेंगे, वहाँ से सुरक्षित जगहों पे भागेंगे, ठीक है। जैसे कि अभी कोरोना में चीन से लोग भागे, विदेशों से लोग भाग भाग के भारत आए, क्यों? जहां जो हॉट स्पॉट्स रहा, ठीक है, जो आपके जो है सेंसिटिव प्लेसेज रहे, वहां से लोग भागने लगे। ये तो हमारी टेंडेंसी है, ठीक है। नेचुरल जो है आपके एक हैबिट्स होता है जो हम सेफेस्ट, सेफेस्ट प्लेस की तरफ मूव करेंगे अपने सर्वाइवल के लिए। तो शायद ये गिब्बॉन्स भी, ऑसबॉर्न का ये कहना है, जो हिमालय के फॉर्मेशन के साथ ही ये तिब्बत जो है आपके, सॉरी ये म्यांमार जो है आपके और रीजन से, यानी कि तिब्बत और मंगोलियन रीजन से जो है आपका, ये कहाँ माइग्रेट करने लगे, ये माइग्रेट करने लगे टुवर्ड्स नॉर्थ, ठीक है। और उसी में कुछ जो है हो सकता है टुवर्ड्स साउथ भी माइग्रेट, क्योंकि हिमालय का उत्थान हो रहा था, कुछ भागे उत्तर की तरफ, कुछ भागे दक्षिण की तरफ, ठीक है ना। जो दक्षिण की तरफ भागे वो अफ्रीका और जो हमारा जो गोंडवाना लैंड की तरफ भागे, ठीक है, वो भागे और जो है मलेशिया की तरफ, इंडोनेशिया की तरफ, ठीक है, वो भागे होंगे ऑस्ट्रेलिया की तरफ, और जो उत्तर की तरफ भागे वो भागे मंगोलिया की तरफ, कैस्पियन सी से होते हुए यूरोप की तरफ भागे होंगे। लेकिन उधर यूरोप में भी जब हम इयोसीन के बाद ओलिगोसीन की बात करते हैं तो यूरोप में आल्प्स का जो है निर्माण शुरू हो गया, तो वो और कहाँ भागे होंगे, वो और अपने सर्वाइवल के लिए भागे होंगे और उत्तर की तरफ, यानी कि स्कैंडिनेवियन कंट्रीज जो Sweden, Finland, okay, Norway, Denmark, उधर भागे होंगे। यानी कि कहने का मतलब है जो वो लोग कॉन्टिनेंट के मार्जिनल एरिया तक भागे, जहाँ तक उनको अंतिम स्थान मिला अपने अपने सुरक्षा के लिए, ठीक है। और इस दौरान ही क्या हुआ, ये माइग्रेट किए अलग-अलग क्षेत्रों में अपनी जान के लिए, और फिर वो वहीं जहाँ जो गए वहाँ पे फिर धीरे-धीरे बसने लगे, वहाँ बसे, वहाँ फिर कई मिलियन ईयर्स तक बसे, जब तक कि वहाँ फिर कोई जो है ड्रास्टिक जो है क्लाइमेटिक जो है आपके जो चेंजेस ना हो। और फिर जब कोई क्लाइमेटिक चेंज हुआ, लाइक कि आइस एजेस जब आए उस रीजन में, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, पोलर रीजन में, तो वहाँ से फिर वो लोग साउथ की तरफ भागने लगे। कुछ लोग वहीं रह गए, ठीक है, क्योंकि कुछ लोग होते हैं जिद्दी प्रवृत्ति के, कहते हैं नहीं मैं तो अपना घर छोड़ के नहीं भागूंगा, चाहे जो है पूरा गांव बाढ़ में डूब क्यों ना जाए, लेकिन हम अपने छत पे या घर के आंगन के पेड़ पे लटके रहेंगे। तो ऐसे प्रवृत्ति के लोग भी होते हैं। तो कई सारे ऑप्शंस इसलिए हमारे पास जो है नेचर प्रोवाइड करवाता है, और हमारे ऊपर फिर डिपेंड करता है जो हम उन ऑप्शंस में से किन ऑप्शंस को चुनें, ठीक है, अपने सर्वाइवल के लिए। तो कुछ जो हिष्ट पुष्ट तंदुरुस्त बलिष्ठ होते हैं वो एडवर्स कंडीशन में भी जो है अपने आप को एडजस्ट करने में मीन्स कहीं ना कहीं बिलीफ रखते हैं और वो वहीं अड़े रहते हैं। कुछ जो होते हैं आप कह सकते हैं जो या तो जिनको अपनी जान बहुत प्यारी है या बहुत वो कुछ डरपोक टाइप के हैं, वो वहाँ से भागेंगे अपनी जान की रक्षा के लिए। तो यही कुछ हुआ हमारे एंसेस्टर के साथ भी, ठीक है। तो एक तो यह ऑसबॉर्न का जो है मैंने बताया ये कॉन्सेप्ट था that he believe that cradle of man means मनुष्य का उद्गम स्थल कहाँ था, तो जो तिब्बत मंगोलियन रेंज था या म्यांमार का जो रेंज था यह था, ठीक है, क्योंकि यहाँ जो है आपके गिबॉन्स का एप्स का जो है आपका कहीं ना कहीं Evolution हुआ था। अब देखिए दूसरा जो है ये तो एक सिद्धांत बताया, तो उसके बाद जो है इओसीन के बाद जो है फिर ओलिगोसीन का जो है में आल्प्स का फॉर्मेशन हुआ, फिर, फिर जो है आपका मायोसिन, ओके, प्लायोसिन, इन एजेज में भी जो है आपके जो फिर हिमाद्री का, शिवालिक का प्लायोसिन जो है सबसे लास्ट इसका फेज माना जाता है, ठीक है, Cenozoic का। और प्लायोसिन का कहाँ से कहाँ तक माना जाता है, देखिए पहला जो इओसीन मैंने बताया 70 मिलियन वर्ष से लेकर 40 मिलियन वर्ष तक, फिर इओसीन के बाद ओलिगोसीन 40 से 25 मिलियन वर्ष तक, ओलिगोसीन के बाद जो आपका मायोसिन, तो मायोसिन का जो है 25 से लेकर और फिर 14 वर्ष उसमें और घटा दीजिए, लगभग जो है मतलब कि 11 मिलियन वर्ष तक जो रहा, कौन सा रहा, मायोसिन। और फिर जो लास्ट में जो आपका प्लायोसिन रहा है, ठीक है, तो ये प्लायोसिन जो रहा है वो कब कब तक रहा है, 11 से 1 मिलियन वर्ष तक, ठीक है। यानी कि जिसमें कि जो रिसेंट ब्रांच हिमालय का वो क्या है, शिवालिका, ठीक है। तो शिवालिका का फॉर्मेशन इसी क्रम में हुआ, यानी कि कब, 11 मिलियन वर्ष से लेकर और 1 मिलियन वर्ष यानी कि 10 लाख वर्ष पूर्व तक जो है वह शिवालिका का फॉर्मेशन इस क्रम में हुआ है। इतने 10 लाख वर्ष लग गए लगभग जो है इसको फॉर्म होने में, ठीक है। और इस दौरान फिर धीरे धीरे कई सारे जो है आपके animals like dog, cat, rat, ठीक है, ये सारे इवॉल्व होना स्टार्ट हुए, ठीक है, ये सारे भी आए। एलिफेंट्स जो है वो अफ्रीका से इधर उधर से माइग्रेट करने लगे, ठीक है। जो अदर जो है वाइल्ड एनिमल्स उनका जो है आपके इसी दौरान जो है प्रेरीज का जो है आपका अमेरिका का ग्रासलैंड जो है, नॉर्थ अमेरिका का ग्रासलैंड प्रेरीज का Evolution हुआ, फॉर्मेशन हुआ। इसी दौरान जो है स्टेपीज का फॉर्मेशन हुआ एशिया में, यानी कि ग्रासलैंड का, ठीक है ना। तो ऐसे कई सारे ग्रासलैंड्स का भी फॉर्मेशन हुआ। और जब ग्रासलैंड आ गया तो नेचर खुद ब खुद उस उस घास को चढ़ने के लिए कई सारे जो है वन्यजीव को, यानी कि जो रेयरिंग एनिमल्स थे जिनको कि चारे की ज़रूरत थी, वैसे यानी कि एनिमल्स को जो है का Evolution हुआ। उन एनिमल्स का Evolution हुआ तो मनुष्य चूँकि जो है वो ज़्यादा वाइल्ड होते नहीं थे, तो मनुष्य उनको पालतू बनाने लगे, गाय भैंस इस तरह के जो थे उनको पालतू बनाने लगे ये, ठीक है, क्योंकि वो वाइल्ड नहीं था नेचर का, घास चरता था बेचारा, शाकाहारी था, तो उनको पालतू बना के मनुष्य अपने साथ जहाँ जहाँ जाते थे उनको ले जाते थे। सपोज कि मैंने कहा कुत्ता, कुत्ता चूंकि वफादार जानवर कहलाता था इसलिए उसको भी वो साथ ले गए। तो इस तरह से मनुष्य अपनी फैमिली जो है वो बढ़ाती गई और अपनी जो असिस्टेंस था, असिस्टिव जो है एलिमेंट्स लाइफ के लिए उनके, ठीक है, यानी कि सहायक जो है आपके जो है जो भी जानवर थे या फिर वस्तुएं थी उनको भी वो साथ ले लेके माइग्रेट करने लगे, ठीक है। तो इसी के साथ जैसे कि ह्यूमन सेटलमेंट की बात करें तो ग्रासलैंड से होके मनुष्य जब गुजरा, जंगल से निकला, ग्रासलैंड में पहुंचा, वहां पे जो है झाड़ियों से जो है, पहले तो वो जंगलों में किस पे रहते थे, जंगल में जब थे, ट्रॉपिकल लाइक जो रेन फॉरेस्ट में या फॉरेस्ट रीजन में जब रहते थे मनुष्य, तो उस समय ब्रांचेस पे, ट्री ब्रांचेस पे, यानी यानी कि ब्रांच ड्वेलर्स उसको कहते थे। और वह जो प्रजाति थी एप के बाद, आज भी बंदरों को देखिए पेड़ पे चढ़ते रहते हैं, तो उस टाइम में हमारे जो एंसेस्टर्स थे लाइक एप, वो क्या Dryopithecus, उनका जो फिर मॉडिफाइड वर्जन था वो था Dryopithecus. और हम जो मैन हैं, हमारे स्पेसीज का सबसे पहला एंशिएंट जो है कहा जाता है एंसेस्टर Dryopithecus, ठीक है। Dryopithecus वो होते थे जो कि पेड़ के टहनियों पर रहते थे, उनके पास घर नहीं था, मीन सेटलमेंट का कॉन्सेप्ट नहीं था। तो हमारे पूर्वज पहले कई मिलियन वर्ष तक जो है पेड़ के टहनियों पर ही बिताए, और इसलिए उनका क्या था, बॉडी स्ट्रक्चर उसके अकॉर्डिंग अडेप्टेड था। हम उस समय में ये हाथ जो हम कहते हैं बंदर के तरह था, हमारे हाथ ऐसे मुड़े होते ताकि हम उछल के दूसरे टहनी को छलांग लगा के पकड़ सकते थे ईजिली, ठीक है। हम ऐसे झुके हुए रहते थे, क्यों? ताकि जो है हम जब एक टहनी से दूसरे टहनी पे छलांग लगाए तो हमारी जो मीन्स सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो कहीं ना कहीं मेंटेन रहे और फिर हम छलांग लगा पाए ईजिली। इसलिए हमारी बैकबोन वो ऐसे टेढ़ी थी, कर्व्ड थी, ठीक है ना। तो वो सारे जो है नेचर जो है उस अनुकूल परिस्थिति मीन्स हमें हमें जो है उन परिस्थितियों में अनुकूलित करने के लिए हमारी बॉडी स्ट्रक्चर भी वैसी ही थी, हमारी जो है इसलिए जेनेटिक स्ट्रक्चर भी वैसा ही था। तो लेकिन क्या हुआ, मिलियंस ऑफ ईयर्स तक जैसे जैसे जो है जैसे जैसे ऑप्शंस बढ़ते गए, क्लाइमेटिक कंडीशंस चेंज हुआ, तो क्या हुआ, Dryopithecus के बाद जो नेक्स्ट स्टेप आता है ह्यूमन का, हमारी जो अगली एंसेस्टर जो आई वो Australopithecus. Australo Austral means southern, ठीक है, यानी कि दक्षिणतम को हम ऑस्ट्रेलिया, इसी के नाम पे ऑस्ट्रेलिया पड़ा है क्योंकि दक्षिणी महादेश है यह, ठीक है। तो दक्षिणतम महाद्वीप है इसलिए इसको हम ऑस्ट्रेलिया कहते हैं, समझ में आई। और इस तरह से Australopithecus, Dryopithecus के बाद Australopithecus आया। ये दक्षिण बिंदु में यानी कि जो अफ्रीका के घने जंगलों में रहते थे, ठीक है, ऐसे को हम कहें क्या, या जो आपके ऑस्ट्रेलिया के एब ओरिजिन्स ओरिजिनल ट्राइब्स थे या मलेशिया इंडोनेशिया के जो ट्राइब्स थे, इन ट्राइब्स को अगर हम बात करें तो ये Australopithecus कहलाते थे जो सदर्न पॉइंट पर रहते थे, यानी कि नियर टू द इक्वेटर, ठीक है। तो इनकी क्या खासियत थी, ये क्या हुआ, इसमें जो है इस प्रजाति में कुछ चेंजेस आए, ठीक है, यानी कि यह जो स्पेसीज बना नेक्स्ट जनरेशन स्पेसीज का जो हमारा हुआ Australopithecus, इसमें ये चेंजेस थी जो ये पेड़ के टहनियों से हटकर फिर धीरे धीरे इनका जो है बॉडी स्ट्रक्चर वो चेंज हुआ थोड़ा थोड़ा, और इनको क्या हुआ जानवरों को ये जैसे ही फिर थोड़ा आग का आविष्कार हुआ, थोड़ा ये पत्थर वगैरह से जो है स्टोन्स बनाने लगे, तो क्या हुआ फिर ये जानवरों को, जंगली जानवरों को मारने में सक्षम हो गए, ठीक है। और जैसे कि जन, जंगली जानवरों को मारकर, खास करके जो जानवर जो है मांद में, ठीक है, केव में रहते थे, उनको मारकर उनके केव में वो ज़्यादा सुटेबल इनको लगने लगा, बारिश से बचना, धूप से बचना, ठीक है, इसलिए ये केव में, गुफाओं में रहने लगे जानवरों को मार मार के, ठीक है। और तब ये ट्री ड्वेलर्स से जो है, इन ब्रांच ड्वेलर्स से बन के केव ड्वेलर्स, और ये Australopithecus थे। ये और संपन्न होते चले गए, दिमाग इनका और चलने लगा क्योंकि इनकी आवश्यकता बढ़ने लगी, जनसंख्या बढ़ने लगी, ठीक है, हथियार इनके पास आ गया, आग की खोज हो गई, ठीक है, तो ये और सक्षम होते चले गए। और धीरे धीरे फिर जो इनकी बुद्धि जो है इस संघर्ष के दौरान, कहते हैं संघर्ष आप जितना करेंगे उतना ही आपका जो है विजडम जो है आपका मेंटल एबिलिटी वो भी बढ़ता चला जाएगा, उतनी ही आपके अंदर इनोवेशन की जो है आपकी जो है इनोवेटिव आइडियाज वो बढ़ते चले जाएंगे। और अगर आप सुस्त होकर पड़े रहेंगे एक ही जगह, आपके अंदर संघर्ष की जो है वो एक भूख नहीं है, ठीक है, संघर्ष करना नहीं जानते हैं, सब कुछ बने बनाए थाली में मिल जा रहा है, तो आप कहीं से इनोवेटिव नहीं हो सकते हैं। और कहीं ना कहीं हम इंडियंस के लिए बहुत बड़ी परेशानी है का की बात भी है, क्योंकि हमें प्रकृति ने इतना कुछ जो है बना बनाया दे दिया था कि हम दूसरे जगह जाना, जाने में विश्वास ही नहीं रखे। अपने जगह पे बैठ के खाए पिए, चाहे अमरूद ही क्यों ना मिल गया, अमरूद खा लिए, पेड़ के नीचे सो गए छाँव में। तो इसलिए वो जिज्ञासा कहीं ना कहीं हमारी वो दबी की दबी रह गई। लेकिन वहीं यूरोपियंस की हम बात करते हैं, उनके पास बना बनाया सुपर डिलक्स थाली नहीं था। नेचर ने उनको वो इतना अनुकूल जो है परिस्थिति, इतना जो है आपका फेवरेबल कंडीशन नहीं दिया था, इसलिए उन्हें अपने जीविका के लिए संघर्ष करना पड़ा। ठीक है, सर्वाइवल के लिए आप कहते हैं मरता क्या नहीं करता, तो इसलिए जो है वो अपने सर्वाइवल के लिए फाइट किए, संघर्ष किए, माइग्रेट किए। यहाँ पानी नहीं मिला और आगे बढ़े। आपको अगर पानी नहीं मिलेगा आप क्या करेंगे? नींद से तो तंद्रा से तोड़ेंगे आप, नींद से उठेंगे, आगे बढ़ेंगे, कुआँ की तलाश करेंगे, ट्यूबवेल की तलाश करेंगे, नहीं जहाँ तक नहीं मिलेगा वहाँ तक मूव करेंगे, भले ही आप रास्ते में मर क्यों ना जाए, है ना। तो इस क्रम में क्या होगा, जो कई जनरेशन को सफलता भी मिल जाती है, आपको कहीं ना कहीं मिल जाए, कोई और तलाशेंगे आप उपाय, नहीं होगा तो आप खूनने लगेंगे। ठीक है, होता, हो सकता है खूनते खूनते आपको जो ज़मीन से पानी न निकल जाए, तो आप पानी का खोज कर देंगे इसलिए उस इलाके में। तो इस तरह से आविष्कार होते हैं, इस तरह से जो है इनो-, इन्वेंशंस होते हैं, ठीक है ना। तो जो ह्यूमन बीइंग जो है पहले से ही हम जो है हमारे अंदर ये नेचर ने काबिलियत दी थी जो हम सोच सकें, हम संघर्ष किए, हमारे एंसेस्टर्स जो संघर्ष किए वो सर्च में निकले, वो खोज में निकले, और इसलिए केव ड्वेलर्स के बाद उनकी जो जब उनके पास हथियार इक्विपमेंट्स आने लगे तो वो फिर क्या किए, जो खेती बाड़ी करने लगे, वो चलने लगे ज़मीन पर, यानी कि धीरे धीरे वो चूँकि अब हैबिट तो उनका पेड़ पे चढ़ने का उतरने का यानी कि छलांग लगाने का वो धीरे धीरे कम हो रहा था, तो उनके जो ऑर्गन्स थे उनकी फंक्शनिंग भी चेंज हो रही थी, ठीक है ना। इसलिए हाथ धीरे धीरे वो खुलने लगा। अब वो क्या हुआ, ज़मीन पे चूँकि केव में रहते थे तो चलते थे, जानवरों को मारने के लिए दौड़ते थे, तो धीरे धीरे क्या हुआ, उनका बैकबोन्स वो भी स्ट्रेट होने लगा, ठीक है ना। और ये ऐसा नहीं है जो महीना दो महीने में हो गया, ये कई जनरेशन्स लगे होंगे, कई मिलियंस ईयर्स लगे इसको होने में, ठीक है। फिर होते होते क्या हुआ, ये बैकबोन हमारा स्ट्रेट होता चला गया, हाथ ओपन होने लगा, ये जो हैंड के रूप में हम आगे के जो फ्रंट लेग्स को हैंड के रूप में ये एक्टिव करने लगे हम, ठीक है ना। फिर धीरे धीरे हमारी जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो चेंज होने लगी according to the climatic conditions, according to our practices, ठीक है ना। और फिर हम क्या हुआ, स्ट्रेट होने लगे। इसलिए जो थर्ड स्टेज आता है ह्यूमन स्पेसीज के जो है Evolution में, फर्स्ट Dryopithecus हमने कहा tree dwellers, then Australopithecus cave dwellers, फिर Homo erectus. Homo means man like and erectus means straight. तो जो सीधे चलने वाला मनुष्य की तरह दिखने वाला प्राणी हुआ उसी को हम कहे Homoerectus, ठीक है। वो काफ़ी कुछ हम जैसा दिखता था, लेकिन उनके बड़े-बड़े बाल, हेयर्स जो है आपके पूरे बॉडी में ज़्यादा कवर रहता था, ठीक है। उनका ये जो जबड़ा था इसका भी स्ट्रक्चर कुछ और था। तो इस तरह से जो परफेक्ट जैसा आज हम दिख रहे हैं वैसे तो नहीं दिखते थे, लेकिन हाँ आज भी आप बहुत सारे जो है ऐसे आदिवासी देखेंगे जो उसी शेप में आपको नज़र आएंगे। बहुत सारे ट्राइबल ग्रुप्स लाइक आप जारवा को देखें, सेंटिनल्स को देखें, ठीक है, तो आप कहीं ना कहीं, या आप ओरिजिनल जो अफ्रीकन्स को देखें, आप कहीं ना कहीं आप पाएंगे हाँ ऐसे थे हमारे पूर्वज, ठीक है। और तो उसके बाद देखिए Homoerectus वो सीधे चलने लगे, एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस स्टार्ट हो गई, ठीक है ना, डोमेस्टिफिकेशन ऑफ जो है आपका एनिमल्स होने लगा, बर्ड्स होने लगा, और साथ ही साथ जो है फिर वो जो है अपनी एक समुदाय भी बनाने लगे, कम्युनिटी बनाने लगे। और इसी क्रम में जो है फिर होते होते ये क्रम जो रहा, इस क्रम में कई सारे प्राकृतिक आपदाएं भी झेलने पड़े इनको, ठीक है। और फिर लास्ट में होमो सैप, Homoerectus के बाद Homo sapiens. Homo means man like and sapiens means बुद्धिजीवी, ठीक है, अ पर्सन हैविंग विजडम। तो मीन्स जो अपने विवेक से, बल से कुछ और इनोवेटिव सोच सके, कर सके, यानी कि तो ऐसे जो बुद्धिजीवी मनुष्य को, मनुष्य की तरह दिखने वाले प्राणी को हम Homosapiens कहने लगे, ठीक है। कहीं ना कहीं हम Homosapiens के ही बिरादरी हैं और वर्तमान मानव को Homosapian सेपियंस या Cro Magnon भी कहा जाता है, ठीक है। तो वह जो है हम हैं। तो आज जो है हम, क्योंकि हमारे पास विजडम है, लेकिन मुझे जहाँ तक लग रहा है आज हम विजडम से भी आगे निकल गए हैं। कहीं ना कहीं हम जो है ट्रांस चीज़ों को भी हम सोच लेते हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं हम वैसे वैसे चीज़ करने लगे, हम सीधे खड़े हुए चलने लगे, दौड़ने लगे, एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करने लगे, अब तो हम उड़ने भी लगे, ठीक है। अब हम अंदर पानी के अंदर भी जो है पनडुब्बी वाला काम करने, कार्य करने लगे। तो ये सब जो चेंजेस हैं कहीं ना कहीं, ठीक है, जो स्पाइडरमैन वाली जो टेंडेंसी हमारे अंदर जो आ रही है वो दिखाता है जो अब हम Homosapian सेपियंस को भी क्रॉस करके कहीं ना कहीं हम अब जो है मीन्स होमो फ्लाइंग सेपियंस जो है कहीं बन रहे हैं, ठीक है। तो ट्रांस सेपियंस बन रहे हैं, जो कि अब बियॉन्ड दी जो है हम लिमिटेशन जो है हम सारे लिमिटेशंस को क्रॉस करके आगे तेज़ी से आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, ठीक है। ये दूसरी बात है, कोरोना आ गया तो हम सब डर के मारे घर में बैठ गए, ओके। लेकिन तो इस तरह से जो है हम Evolution किए, उसी के अपने Evolution के फेजेस के साथ ही साथ जो हमने नेचर को भी मॉडिफाई करना स्टार्ट कर दिया अपने टूल्स एंड टेक्निक्स के सहायता से, और वो मॉडिफिकेशन अब जो है कहीं ना कहीं नेचुरल जो है कैलामिटीज़ के तौर पर अब कहीं ना कहीं हमें बहुत अधिक प्रभावित भी कर रहा है, ठीक है। तो ये जो डिटर्मिनिस्टिक जो है आपका पहले रिलेशनशिप हुआ जहाँ पे नेचर मैन पे डोमिनेट किया, फिर पॉसिबिलिस्टिक अप्रोच आया जहाँ स्कॉलर्स कहे जो मैन जो है नेचर को डोमिनेट कर रहा है अपने स्किल्स एंड टेक्निक्स के बेसिस पे। फिर बीच में ग्रिफिथ टेलर ने नियो डिटर्मिनिस्टिक अप्रोच दिया मैन इन्वायरमेंट रिलेशनशिप का, जहाँ पे दोनों के सामंजस्यता की बात की। तो ये सारे जो प्रोसेसेस रहे वो ह्यूमन Evolution का प्रोसेस रहा है, ठीक है। Means Dryopithecus, Australopithecus, Homo erectus, Homo sapien sapiens.
है ना। अब देखिए इसी क्रम में क्या हुआ, जो फिर जो है आखिर वर्तमान मनुष्य तो हम बन गए, लेकिन जो एक ही स्पेसीज में कहते हैं स्पेसीज, ये जो वर्ल्ड वाइड आप इतने सारे डाइवर्सिटीज देखते हैं, ठीक है, पक्षी हैं तो इतने तरह के पक्षियाँ आप देखते हैं, प्लांट्स ही हैं तो इतने तरह के प्लांट्स देखते हैं, ठीक है, एनिमल्स है तो इतने तरह के एनिमल्स, मैन है तो इतने तरह के मैन देखते हैं, कोई गोरा, कोई काला, कोई पीला, ठीक है ना, तो कोई छोटा, कोई बहुत लंबा, कोई मीडियम साइज का, तो ये जो आपके वेरिएशंस देखने को मिलता है नेचर में, तो ये एक बात क्या तय होती है कि नेचर हैविंग वाइड डाइवर्सिटीज, और नेचर भी इक्वालिटी, एक समानता नहीं प्रोवाइड करवाती है। लेकिन नेचर के साथ एक खास बात यह है जो वहाँ डिस्क्रिमिनेशन जो है कहीं ना कहीं है, तो नेचर में भी डिस्क्रिमिनेशन है, लेकिन कहीं ना कहीं वो जस्टिफिकेशन वहाँ है, क्योंकि नेचर हर जगह हर किसी के लिए एक पॉसिबिलिटीज़ जो है प्रदान करती है, संभावना हर जगह है। इंसान चाहे तो अपने स्किल का यूज करके और हर जगह से अपने सर्वाइवल के लिए कुछ ना कुछ संभावनाएं तलाश सकती हैं। जैसे कि अगर हमें और आपको पोलर रीजन में जाके छोड़ दिया जाए, जहाँ पे एक्सट्रीम फ्रिजिड कंडीशन रहता है, ठीक है, ठंड माइनस में टेम्परेचर रहता है, वहाँ जाके छोड़ दिया जाए, आप कितने दिन सर्वाइव कर लोगे, वो भी बिना कपड़े के? मुश्किल, एक दिन क्या कर पाएंगे, मुझे तो नहीं लगता है। इसी तरह हमें अगर जाके और पिग्मीज के साथ अफ्रीका के जंगलों में छोड़ दिया जाए, ठीक है, तो क्या हम वहाँ सर्वाइव कर पाएंगे कॉन्गो बेसिन में या अमेजॉन के जंगलों में? नहीं कर पाएंगे। लेकिन हमारी जो ancestors, one of the ancient जो है आपके जो है ह्यूमन स्पेसीज, वो आज भी वहाँ मौजूद हैं और समझ सकते हैं इतने मिलियंस ईयर्स तक उनकी जनरेशन जनरेशन बढ़ती चली गई, ठीक है, उनकी फैमिली बढ़ती चली गई और आज भी वहाँ उपस्थित हैं, भले ही हम जैसे ह्यूज नंबर्स में ना हो, लेकिन आज भी आप जाइए जारवा को, सेंटिनल्स को, ओंगीज को, ठीक है, सोमपेंस को, या फिर जो है उससे पहले वहाँ जाइए पिग्मीज को, बुशमैन को, हॉटेंटॉट को, तो ये सारे जितने भी आपके ट्राइब्स हैं, ठीक है, जो एंशिएंट ट्राइब्स हैं, तो वो आज भी वहाँ है, सर्वाइव कर रहे हैं। इसी तरह आप टुंड्रा रीजन में जाइए, एस्किमोज हो, लैप्स हो, है ना, उसके बाद जो आप जाइए मीन्स जो मीन्स साइबेरियन रीजन में आप जा, चले जाइए, वहाँ के जो ट्राइब्स हैं, ठीक है, तो उन सभी को आप पाएंगे, याकूत हैं, ओके, रेंडियर्स, तो ये जो है इन ट्राइब्स को आप पाएंगे जो एक्सट्रीम कोल्ड कंडीशन में कैसे सर्वाइव करते हैं। तो कहने का मतलब है जो इसलिए नेचर हर जगह पॉसिबिलिटीज और हर किसी को उस कंडीशन के अनुकूल ढाल देता है प्रकृति, ठीक है, ताकि वो उसी कंडीशन में वो सर्वाइव कर जाए, ओके।
और हम जो है बीच के कंडीशन में सर्वाइव करने वाले हैं, ठीक है, मीन्स जो मिडिल लैटिट्यूड है tropical and sub tropical regions, तो हम इस कंडीशन के लिए फेवरेबल हैं या यह कंडीशन हमारे लिए फेवरेबल है। ओके, तो जो जहाँ रह गया वहाँ की प्रकृति को उसने क्या किया, अडॉप्ट कर लिया। और इसलिए एक ही Human Races, ठीक है, मिलियंस ऑफ ईयर्स तक चलने वाले इस नेचुरल जो है चेंजेस को कहीं ना कहीं जो है वो अडॉप्ट करते चले गए, अडॉप्ट करते चले गए और उसी के अकॉर्डिंग हमारी जेनेटिक जो है फंक्शंस वो भी चेंज होती चली गई, ठीक है ना। तो कहने का मतलब है जो भी बायोलॉजिकल डिफरेंसेस हमें मिलते हैं इन, इस वाइड डाइवर्सिटीज़ में, पूरे बायो जो डाइवर्सिटी मीन्स डाइवर्सिटी जो है इन लाइफ्स की हम बात करें पूरे अर्थ पे, तो बहुत ह्यूज डाइवर्सिटीज है, ठीक है। मिलियंस ऑफ ईयर्स जो मिलियंस ऑफ जो है आपके वो स्पेसीज हैं उनमें से बहुत कम डिस्कवर्ड हैं, ठीक है। वन परसेंट भी हम डिस्कवर्ड नहीं कर पाए हैं अगर हम बात करें तो उन स्पेसीज की। तो इसलिए इतने सारे स्पेसीज में बहुत सारे वेरिएशंस इन बायोडाइवर्सिटीज़ को जो हम तीन तरह से एक्चुअली हम, अ, बायोडाइवर्सिटीज़ को क्लासीफाई करते हैं, species biodiversity, genetic biodiversities and ecosystem biodiversities, ठीक है। तो स्पेसीज बायोडाइवर्सिटीज क्या है, वेरिएशन, ठीक है, जो है आपका बिटवीन द स्पेसीज, जहाँ पे दो प्रजातियों में जो वेरिएशन देखने को मिलता है, अंतर, लाइक कि प्लांट जो है स्पेसीज है, एनिमल स्पेसीज है, वहाँ जो वेरिएशन दे-, देखने को मिलता है, तो इस तरह से कई सारे स्पेसीज आपको मिल जाएंगे। तो ये स्पेशल बायोडाइवर्सिटीज है, स्पेसीज बायोडाइवर्सिटी, इसी तरह जेनेटिक बायोडाइवर्सिटी। अब एक ही स्पेसीज में प्लांट में ही कई तरह के प्लांट आप देखिए, एनिमल में ही कई तरह के एनिमल, एनिमल्स है, है ना, कैट है, डॉग है, रैट है, ओके, लायन है, टाइगर है, तो ये कई तरह के स्पेसीज हैं। तो इसलिए अब देखिए एक ह्यूमन स्पेसीज में ही कई तरह के हमने कहा, ब्लैक हैं, वाइट्स हैं, येलो हैं, रेडिश हैं, चॉकलेटी कलर के हैं, ओके। तो ये जो है आपके वो क्या है, जेनेटिक बायोडाइवर्सिटी, ऐसे डाइवर्सिटी कहते हैं, that variation within a species, ठीक है, वेरिएशंस विद इन अ स्पेसीज, तो उसको हम कहते हैं जेनेटिक। ये होता है ड्यू टू जेनेटिक जो है आपका चेंजेस और जो है आपके वेरिएशंस, जहाँ पे जीन के वेरिएशंस की वजह से होता है। और जेनेटिक वेरिएशन भी जो है कहीं ना कहीं क्लाइमेट से ही इन्फ्लुएंस होता है। और थर्ड जो है आपका इकोसिस्टम, यानी कि वेरिएशन जो है आपका बिटवीन इकोसिस्टम्स। तो दो जितने इकोसिस्टम्स आप पाएंगे वहाँ जो है चाहे स्पेसीज वही क्यों ना हो, लेकिन उसमें जो है आप अलग-अलग वेरिएशंस पाएंगे। लाइक, लाइक कि हमने कहा जो ट्रॉपिकल रीजन में रहने वाले लोग हैं वो कैसे होंगे, जो ब्लैक्स हम कहते हैं, निग्रो जिसको हम कहते हैं, वो वैसे हैं। उसी तरह से जो आपके टेम्परेट रीजन में रहने वाले हैं वो मेनली जो है वाइट्स जो या Caucasoid जो है ग्रुप के हैं, और जो एक्सट्रीम कोल्ड कंडीशन में रहने वाले हैं वो Mongoloid हैं, ठीक है ना, तो येलोइश कलर के होंगे। तो यह जो वेरिएशन देखने को मिलता है अलग-अलग इकोसिस्टम में, एक ही ह्यूमन स्पीसीज के कई सारे वेरिएशंस आपको देखने को मिल गए, उनका हेयर स्ट्रक्चर अलग होगा, उनकी आई कलर्स अलग होंगे, उनकी बॉडी का स्किन कलर अलग होगा, ठीक है ना। तो इन सारे बेसिस पे हम उनके जो अलग-अलग फीचर्स के अकॉर्डिंग उन्हें क्लासीफाई कर सकते हैं। तो ये वेरिएशंस कहलाते हैं इकोसिस्टम वेरिए जो आपके डाइवर्सिटी। तो इस तरह से जो हमारे अंदर जो ये वाइड डाइवर्सिटीज़ पाए जाते हैं एक ही स्पेसीज में या अलग-अलग स्पेसीज में, वो सारे के पीछे का कारण क्या है? कारण है नेचर, ठीक है, कि हम जहाँ रहते हैं वहाँ लॉन्ग टाइम तक रहने के कारण वहाँ की कहीं ना कहीं हमारे पे इन्फ्लुएंस पड़ता चला जाता है। हम आज गोरे हैं या फिर आप गोरे हैं और आप कहीं या फिर जो हम सांवले हैं और किसी जाके और जो है आपका कोल्ड रीजन में लंबे समय तक रहने लगे, लंबे समय तक रहने लगे, तो कहीं ना कहीं उसका इम्पैक्ट हमारे ऊपर पड़ेगा, हमारे कलर के ऊपर। हमारे तो नहीं, मतलब हमारे आने वाले जनरेशन, हमारे बच्चे, उनके बच्चे, उनके बच्चे, तो किसी न किसी जनरेशन में जाके वो, हम आज काले हैं लेकिन हमारी नेक्स्ट जनरेशन कभी ना कभी जाके गोरा हो सकता है, ठीक है। और जो गोरा है उसका नेक्स्ट जनरेशन अगर वो अफ्रीका में जाके रहने लगे या ट्रॉपिकल रीजन में, तो वो काला भी हो सकता है, उसके, उसके बच्चे काले भी हो सकते हैं, ठीक है ना। तो लेकिन ये काफ़ी टाइम लेगा, ये नहीं जो 50 साल 60 साल में हो जाए, ये काफ़ी टाइम। तो ये तो एक तो नेचर जो है बहुत बड़ा फैक्टर है, लेकिन आज के डेट में यह भी कहना मुश्किल है। आज के डेट में आपको बहुत जल्दी भी परिवर्तन देखने को मिल जाते हैं। क्यों? क्योंकि जो इंटर रेशियल जो है आपके जो मैरिजेज होने लगे हैं या जो है सेक्सुअल जो है रिलेशंस जो है बनने लगे हैं, सेक्स रिलेशंस, इसके वजह से क्या हुए, जो ये हाइब्रिड जो है आपके मिक्स जो है प्रजाति ये उत्पन्न हुए। और इसलिए जो है संकर प्रजाति के लोग जहाँ पे कि आपको एक ही जगह पे कई तरह के जो है कलर के लोग, कलरफुल लोग मिल जाएंगे आपको, है ना। तो लाइक इंडिया इसका बहुत अच्छा एग्जांपल है। हमारे यहाँ जो है बहुत संकर प्रजाति के लोग आपको मिलेंगे, ठीक है। इंटरकास्ट मैरिज हुए, इंटररेशियल मैरिजेज हुए हैं, ठीक है। लाइक कि ब्रिटिशर्स आए यहाँ पे बहुत संबंध बनाए और यहाँ के जो है ड्राविडियंस के साथ या फिर जो है मीन्स हम बात करें तो इंडो आर्यंस के साथ जो है उनका संबंध बना, तो फिर क्या हुआ, एक मिक्स वैरायटी भी जो है आपके यहाँ हमारे यहाँ जो है वो उत्पन्न हुआ। इसी तरह आप जाइए अंडमान निकोबार में, वहाँ भी आप पाएंगे जो इस तरह के इंटर इंटररेशियल जो है मैरिजेज बहुत सारे हो रहे हैं, ठीक है। तो उनसे जो उनके जो बच्चे हो रहे हैं वो जो है वो उनकी जो फीचर है वो कुछ डिफरेंट है उनसे, पेरेंटल जो है फीचर से। तो कहीं ना कहीं ये जो है मिक्स्ड जो है मिक्सचर जो है इसको क्रायोल भी कहते हैं और कई सारे लैंड्स आइलैंड्स में जो है इसको हम कहते हैं मेल्टिंग पॉट, ठीक है। जहाँ पे एक आइलैंड में, ये खास करके आइलैंड्स के लिए लाइक कैरेबियन आइलैंड्स की हम बात करें या अंडमान की हम बात करें तो आइलैंड्स में अधिकांश होता है, या किसी कंट्री में जहाँ कई सारे देशों के लोग आके रहने लगे, कई सारे मूल प्रजातियों के लोग आके वहाँ बस गए और रहने लगे और धीरे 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 उनमें अंतर संबंध बढ़ता चला गया और फिर वहाँ पे एक मतलब कि बहुत हाई लेवल का जो है मिक्स्ड वो रेसेज फॉर्म हो गया। तो ऐसे जो है हम रीजन को, ऐसे स्पॉट को हम कहते हैं ऐसे मीन्स मेल्टिंग पॉट, ठीक है।
और जहाँ पे दो प्रजाति के जो, जो लोगों का संगम होता है वहाँ पे जो है हम कहते हैं क्रायोल, ठीक है, चाहे वो लैंग्वेज के सेंस में ही कहें क्यों नहीं, खास करके लैंग्वेज के सेंस में ये ज़्यादा जो है आपका प्रयोग में आता है, जहाँ पे दो प्रजातियों दो लैंग्वेज जो है मिलता है और वहाँ पे मिक्सचर हो जाता है दो लैंग्वेज का, ठीक है, तो वहाँ पे क्रायोल कहते हैं। यहाँ कई सारे लैंग्वेजेस के लोग आके रहते हैं और उनकी लैंग्वेज एक दूसरे में मिक्स हो जाते हैं, खिचड़ी हो जाता है, वहाँ हम उसको मेल्टिंग पॉट कहते हैं। तो ये सारे जो है हम बात कर रहे हैं, ये सारे जो ऐसे फीचर्स हैं जो कहीं ना कहीं जो एक लंबी प्रक्रिया के थ्रू बदलता चला गया है ना, और मनुष्य जो है इस तरह से अपने वर्तमान शेप में आए, ओके। और इसी दौरान जो है अब जब हम बात करेंगे रेशियल क्लासिफिकेशन की, तो रेसेस की जब हम बात करते हैं तो रेस एक जो है लंबी अवधारणा है, ठीक है। ह्यूमन रेस की हम बात करते हैं तो ह्यूमन रेस से पहले हम बात करें स्पेसीज की। स्पेसीज जो मानव जो है आपके जो जाति कहते हैं स्पेसीज को, ठीक है, तो यह एक बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है जो कि ह्यूमन जो है आपने जो है बायोलॉजिकल जो फीचर्स से अलग जो है स्पेसीज से जो है आपका on the basis of biological features, चाहे एक्सटर्नल हो और इंटरनल फीचर्स हो, उनके बेसिस पे वो अलग स्पेसीज से वो डिफरेंट दिखता है, डिफरेंट उनके फंक्शन है, इसलिए इसको एक अलग स्पेसीज कहा जा कहा गया। लेकिन एक ही ह्यूमन में फिर कई सारे जो है आपके वेरिएशंस जो हमने कहा देखने को मिलता है ड्यू टू क्लाइमेटिक वेरिएशंस और their variations in their habitats, okay, genetic variations. तो ऐसे कई वेरिएशंस के कारण मनुष्य में ही कई सारे जो है आपके जो है उपजाति, यानी कि एक ही जो मानव जाति है उसके कई सारे उपजाति में आप उसे बांट सकते हैं, and that's why it is called race, ठीक है। तो रेस क्या है, वो एक स्पेसीज का ही क्या है, उपजाति है। एक स्पेसीज में जब ज्योग्राफिकल लोकेशंस के अकॉर्डिंग जो उनके बायोलॉजिकल फंक्शंस में या फिर जो यानी कि इंटरनल एंड एक्सटर्नल फंक्शंस में कुछ जो है थोड़े बहुत चेंजेस आ जाते हैं और वो एक दूसरे से अलग दिखने लगते हैं, हैं तो मनुष्य हैं लेकिन एक दूसरे से अलग फीचर्स उनका दिखने लगता है, तब उन्हें हम रेस कहते हैं ऑफ ह्यूमन स्पेसीज, ठीक है ना। तो ऐसे जो है मेनली जो है ब्रॉड कैटेगरी अब बात करें तो तीन तरह के रेसेज जो है हुए, एक जो है आपका Caucasoid, Mongoloid एंड जो है Negroid. लेकिन इसकी हम डिटेल में बात करेंगे जो है किस तरह से इन रेसेज को अफेक्ट करने वाले कौन-कौन से जो है फैक्टर्स, उनकी हम बात कर ली हैं मूलतः। लेकिन इनके इन रेसेज के क्लासिफिकेशन के बेसिस क्या-क्या रहे हैं अलग-अलग वो, और इनका डिस्ट्रीब्यूशन क्या-क्या रहा है, उनके हम नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे। <coughs> अभी जो एक बात मैं और बता दूं, इसमें मैंने जो कहा था जो तीन तरह के सिद्धांत हमारी उत्पत्ति से संबंधित, जो मानव की जो उत्पत्ति हुई हमारी उत्पत्ति, उसमें तीन तरह के जो है सिद्धांत जो है बनते हैं। एक सिद्धांत जो मैंने कहा ऑसबर्न का जो है जो जिसने कहा जो तिब्बत और मंगोलिया जो है ये क्रेडल प्लेस रहा है मैन का, यानी कि यहाँ से मनुष्य की उत्पत्ति हुई है। दूसरा जो सिद्धांत रहा है वो रहा है ग्रिफिथ टेलर का, जो कि हमने कहा जो नवनियतिवाद के ये संस्थापक भी रहे, प्रवर्तक, ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी थे ये, और ये एक जोग्राफर। तो इन्होंने जो Human Races के क्लासिफिकेशन में भी इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है, रोल रहा है। इन्होंने ही सेफालिक इंडेक्स जो है आपके कपाल सूचकांक का जो है निर्माण किया, जिसके बेसिस पे हेड के लेंथ और जो है विड्थ के बेसिस पे जो है आपका लेंथ एंड विड्थ के बेसिस पे इन्होंने जो है मानव प्रजातियों का वर्गीकरण किया तीन भाग में। इसको हम डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे और उसके आधार पे आप भी खुद को वर्गीकृत कर सकते हैं। और मैंने जैसा कि कहा, जो आप बताएँ ट्रंप किस प्रजाति का है, नरेंद्र मोदी या अमित शाह किस प्रजाति के हैं, किम जोंग किस प्रजाति का है, ठीक है, राहुल गांधी या सोनिया गांधी, आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं अपने हेड के लेंथ और विड्थ के बेसिस पे, उनके कलर के बेसिस पे, हेयर का टेक्सचर के बेसिस पे, आई कलर के बेसिस कैसे आप। तो बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग ये टॉपिक है और लेंदी होगा, ठीक है, लेकिन जो है बहुत इंटरेस्टिंग है, जानिए, हमारे साथ बने रहिए। तो इसमें मैं कहा दूसरी जो थियरी है ग्रिफिथ टेलर की, ग्रिफिथ टेलर का ये कहना है that cradle of man is Central Asia. उनका ये कहना है जो कैस्पियन सागर, कैस्पियन सागर जो है आपका कैस्पियन सी, अगर आपके दिमाग में है लोकेटेड तो सही है, नहीं तो एटलस खोलें या गूगल पे सर्च करें, आपको वर्ल्ड मैप में दिख जाएगा कैस्पियन कहाँ है। एशिया और यूरोप के बॉर्डर रीजन पे कैस्पियन सागर है, ठीक है, ब्लैक सी के नॉर्थ ईस्ट में आप देखेंगे तो, ठीक है, भूमध्य सागर, उसके ऐसे जाएंगे तो ब्लैक सी, फिर कैस्पियन सी। तो कैस्पियन सी के आसपास को जो देश है लाइक जो है आपका क्या उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अजरबैजान, तो ये सारे जो है कैस्पियन सी के इर्द गिर्द के देश हैं, जो सेंट्रल एशिया का जो है कंट्री है, ठीक है। तो ग्रिफिथ टेलर का मानना है जो मनुष्य की उत्पत्ति, मानव जाति की उत्पत्ति इसी जगह से हुई थी, और यही कैस्पियन सी के नीचे कॉकेसस माउंटेन है, जिसके नाम पे Caucasoid जो है आपका प्रजाति रखा गया। तो उनका कहना था यहाँ उत्पत्ति हुई, और इसी से रिलेटेड ग्रिफिथ टेलर की एक सिद्धांत भी है माइग्रेशन जोन थियरी, जिसमें कहा गया है जो उत्पत्ति यहाँ सेंट्रल एशिया में कैस्पियन सी के इर्द गिर्द हुई मनुष्य की, और फिर वो जो है धीरे धीरे जिस तरह से क्लाइमेटिक चेंज होता गया वो यानी कि कॉन्टिनेंट के एकदम आउटर रेंज में, मार्जिनल एरिया में माइग्रेट करते चले गए, ठीक है ना, अपनी सर्वाइवल के लिए। फिर वो पहले तो आउटर रीजन में मार्जिनल लैंड पे गए, और फिर धीरे धीरे जो है क्लाइमेटिक चेंजेस जैसे जैसे और होता गया वो इंटीरियर ऑफ द कॉन्टिनेंट आके एक ऑर्डर में शिफ्ट होते चले गए, ठीक है। तो ये ग्रिफिथ टेलर का सिद्धांत था मानव उत्पत्ति को लेकर। तीसरा जो सिद्धांत है वो जो है तीसरा Dart Keith and Leakey, Dart Keith and Leakey जो है आपका ये भी जो है एंथ्रोपोलॉजिस्ट, और इनका ये मानना है डार्ट का, कीथ का और लीके का कि मनुष्य की उत्पत्ति क्रैडल ऑफ ह्यूमन सिविलाइजेशन या ह्यूमन मैन वो अफ्रीका है, सेंट्रल अफ्रीका, केनिया के आसपास का रीजन। और यह सिद्धांत सबसे प्रबल माना जाता है। आप जहां भी, आप अगर अभी तक जानते भी होंगे तो आप यही जानते होंगे कि हमारी उत्पत्ति अफ्रीका में हुई और अफ्रीका ही हमारा जो है पैतृक गांव है, ठीक है। और वहीं से फिर धीरे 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 हमारे जो एंसेस्टर्स हैं, पूर्वज, वो माइग्रेट किए दुनिया के अलग अलग क्षेत्रों में, ठीक है। और कहीं ना कहीं यह एक इंटरेस्टिंग जो है आपका थीम है, क्योंकि माना जाता है कि अफ्रीका में उत्पत्ति हुई, सेंट्रल अफ्रीका जहाँ से लगभग लगभग नील नदी निकलती है, फिर नील के सहारे ही वो जो है आपके नील के मुहाने तक आए, माइग्रेट करते करते हमारे पूर्वज, ठीक है। फिर वो नील की उपजाऊ भूमि को देखकर वहाँ पे वो अस्थायी रूप से जो बस गए, खेती बाड़ी करने लगे, नील की उपजाऊ भूमि थी ही, ठीक है। भूमध्य सागर के आसपास का क्षेत्र था मिस्र में, ठीक है। इसलिए मिस्र की सभ्यता, जिसको हम gift of Egypt is the gift of river Nile, यह स्टेटमेंट है, किसका है? आपसे पूछ रहा हूं किसका है यह statement? Egypt is the gift of river Nile, मिस्र नील नदी की देन है। यह बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यह क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं बता दूं, यह स्टेटमेंट एक बहुत बड़े जो है आपका ज्योग्राफर, एक बहुत बड़े फिलोसफर का है और हिस्ट्री के फादर भी उनको कहा जाता है, हिस्ट्री का फादर। अब बताइए, हेरोडोटस, हेरोडोटस जो है आपका ने यह स्टेटमेंट दिया था that Egypt is the gift of river Nile. Herodotus का एक बहुत ही डिटेल स्टडी था रिवर नाइल को लेकर, वहाँ के आसपास के ट्राइब्स को लेकर, ठीक है। तो यहाँ जो है जो है इस तरह से हमारे एंसेस्टर्स जहाँ तक अगर हम अनुमान लगाएं तो वहाँ से सेंट्रल अफ्रीका से निकल के नील नदी के सहारे आते आते जहाँ उनको लास्ट में दिख गया प्लेन रीजन, उपजाऊ मैदान, तो क्या हुआ, वो अधिवास बनाने लगे, समूह बनाने लगे, ग्रुप में रह के वो खेती बाड़ी करने लगे, फैमिली का कॉन्सेप्ट आया, धीरे धीरे उनके उनका और जो है Evolution हुआ, मतलब वो डेवलप होना स्टार्ट हो गए, ठीक है ना। धीरे धीरे और एडवांस टूल्स एंड टेक्निक्स का जो है उनके पास जो है वो इनोवेट किए, उनका प्रयोग उन्हें प्रयोग में लाने लगे और इस तरह से एक बहुत ही बड़ी सभ्यता, मिस्र की सभ्यता का जन्म हुआ, ठीक है। और जब वहाँ जनसंख्या बढ़ने लगी होगी तब जो है मिस्र की सभ्यता, वो आपको पता होगा, वहाँ जो है दुनिया का एक मतलब प्राचीनतम ज्ञान का केंद्र भी अलेक्जेंड्रिया वहीं था, ठीक है। और उसके बाद मिस्र की सभ्यता के बाद वहाँ से लोग जब अधिक बढ़ने लगे होंगे तो माइग्रेट किए होंगे किधर, वेस्ट में जाते नहीं क्योंकि सहारा का डेजर्ट पड़ जाता, ठीक है, तो कहाँ जाते, ईस्ट में, टुवर्ड्स ईस्ट मूव किए। अब उस समय सुएज कैनाल नहीं थी, यानी कि रेड सी जो लाल सागर है और भूमध्य सागर को कनेक्ट करने वाली जो स्वेज कैनाल हमें, हमने बनाया, स्वेज इस्थमस को काट कर। इस्थमस क्या होता है? जो बड़े भूखंड को, दो बड़े भूखंड को जोड़ने वाली एक संकीर्ण जो है आपका स्थल खंड को हम इस्थमस कहते हैं। स्वेज और पनामा उसका एक उदाहरण है। वहीं स्ट्रेट संधि जिसको हम कहते हैं, लाइक बेरिंग स्ट्रेट, ठीक है, पाक स्ट्रेट, तो ये क्या होता है? जो दो बड़े जल खंड को, ठीक है, मिलाने वाली एक संकीर्ण जल की जो है आपकी वो खंड, उसको हम स्ट्रेट कहते हैं। तो इसलिए उसको जल डमरू मध्य कहते हैं, क्योंकि दो बड़े डमरू में क्या होता है, दोनों साइड जो होता है वो बड़ा बड़ा होता है, बीच का डुक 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 छोटा पतला संकीर्ण होता है। इसलिए जल डमरू मध्य मतलब कि जल का संकीर्ण पेटी, ठीक है, जो कि दो बड़े महासागर या दो बड़े जलखंड को जो है मिलाने वाली हो, जिसको पकड़ के आप डमरू नुमा शेप में आपको नजर आए। और स्थल संधि मध्य जो जिसको हम कहते हैं स्थल डमरू संधि मध्य, यानी कि दो बड़े स्थल खंडों को मिलाने वाली, यानी कि एशिया अफ्रीका को मिलाने वाली जो है स्वेज स्थमस, ठीक है, वहीं नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका को मिलाने वाली पनामा स्थमस। तो इस तरह के जो है आपके कई सारे कॉन्सेप्ट्स मैं यहाँ पे बताता चल रहा हूँ, ठीक है। इसको स्थमस और स्ट्रेट में मैंने अंतर बताया। अब तो देखिए, तो नील सभ्यता के बाद जब वहाँ जनसंख्या अधिक हुई होगी तो कुछ लोग वहाँ से ईस्ट के तरफ, वेस्ट के तरफ नहीं गए, क्योंकि मैंने बताया सहारा का रेगिस्तान वगैरह और वहाँ एडवर्स कंडीशन थी। ईस्ट के तरफ मूव किए तो कहाँ जाएंगे? स्वेज स्थमस को पार करके एशिया आए, वेस्टर्न एशिया, ठीक है, मिडिल ईस्ट एशिया जिसको कि हम कहते हैं, कैस्पियन जो सॉरी भूमध्य सागर के पूर्व तट पे स्थित, ठीक है। और यहाँ पे जो है आपका एक और सभ्यता पनपा, दजला फरात की सभ्यता या मेसोपोटामिया की सभ्यता। यहाँ पे दजला फरात नदी उनको फिर से एक और उपजाऊ नदी मिल गई, वहाँ कुछ लोग रहने लगे, वहाँ फिर सेम पैटर्न पे जो है उन्होंने अपना विकास किया, ठीक है। वहाँ फिर शहरीकरण हो गया, वहाँ भी बेबो-, बेबीलोनिया नाम का जो है एक शिक्षा का केंद्र बना, ज्ञान का केंद्र। तो आप इसी से अनुमान लगा सकते हैं शिक्षा को कितनी अहमियत दी गई हर सिविलाइजेशन में और हमारे पूर्वजों द्वारा भी, ठीक है। और इस तरह से वहाँ जब विकसित हो गए वो, तो वहाँ से दो धाराएं बटी, एक यूरोप की तरफ गई मीन्स टुवर्ड्स वेस्ट, और एक टुवर्ड्स ईस्ट यानी कि इंडस वैली की तरफ मूव की, ठीक है, माइग्रेट की जनसंख्या। जो यूरोप की तरफ गई वो रोम वगैरह, ग्रीस, रोम में जाके बस के यूनान की सभ्यता, रोम की सभ्यता को जो है आगे बढ़ाया। और जो ईस्ट की तरफ आ गए वो इंडस वैली सिविलाइजेशन के इंडस रिवर के अलोंग वो बसते चले गए और इस तरह से सिंधु नदी के आसपास के क्षेत्रों में अपना साम्राज्य बढ़ाया। वहाँ जो है उन्होंने जो है सिंधु नदी, उपजाऊ नदी के जो है तट पे कृषि करना प्रारंभ किया। एग्रीकल्चर जो है वो कहीं ना कहीं स्किल लेकर अपने साथ आए थे। तो पहले तो कृषि पे आधारित उनकी सभ्यता रही। और कई लोग कहते हैं जो है सिंधु घाटी की सभ्यता कैसी है, नगरीय सभ्यता, लेकिन मेरा मानना है वह पहले ग्रामीण सभ्यता थी। और क्योंकि कोई सभ्यता जो है अचानक से नगरीय सभ्यता नहीं हो सकती है। एक नगर कहीं ना कहीं ग्राम के जो है आधार पे बनता है, ग्रामीण आधार पे ही एक नगर का संरचना होता है, ठीक है। तो कोई भी सभ्यता पहले ग्रामीण सभ्यता ही हो सकती है, फिर जाके नगरीय सभ्यता होगी। और इसके कई सारे साक्ष्य हैं लोथल के, चाहे आप देखिए कालीबंगा में देखिए जो है जोते हुए जो है आपके खेत के साक्ष्य हो या फिर अन्य जो है भंडार के साक्ष्य हो, तो ये जो धान के साक्ष्य हो, जो के जो इस तरह के आपके जो साक्ष्य मिल रहे हैं, हल का साक्ष्य है, ठीक है, तो ये क्या दिखा रहा है, कहीं ना कहीं सिंधु घाटी सभ्यता पहले जो है एक ग्रामीण सभ्यता थी और फिर ग्रामीण जो है सेक्टर यानी कि रूरल सेक्टर में, एग्रीकल्चर सेक्टर में जब वो निपुणता हासिल कर लिए, तब फिर उन्होंने हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो जैसे जो है अपने सेंटर्स को अर्बन सेंटर के तौर पर उन्होंने डेवलप किया, ठीक है। और इस तरह से सभ्यताओं का जो है विकास होता चला गया। और फिर वहीं जिससे जो हम गंगा के तट पे मैदानी क्षेत्रों में भी माइग्रेट करने लगे और कुछ जनसंख्या पहले से जो रह रही जनसंख्या कुछ थी, जो कि हमने कहा जो एक मत यह भी है कि तिब्बत और जो है आपके मंगोलियन क्षेत्र में या बर्मी क्षेत्र में जो हमारे एंसेस्टर्स का आगमन हो चुका था, तो पहले से एक माना जाता है जो द्रविडियंस पहले से यहाँ के मूल निवासी थे भारत की। और द्रविडियंस क्या है, प्रोटो ऑस्ट्रोलाइड हैं, यानी कि ऑस्ट्रेलियन जो एबोरिजिनल ट्राइब्स हैं उन्हीं के तरह द्रविडियंस भी हैं, वो भी निग्रो प्रजाति के हैं, ठीक है। तो वो वहाँ थे और जैसे ही ये यानी कि जो मूव माइग्रेट करते करते आए इंडस वैली सिविलाइजेशन में, यानी कहा जाता आर्य थे वो, ठीक है, तो वो जो है खेती बाड़ी में निपुण थे, ठीक है, उनके पास आर्किटेक्चर का ज्ञान था, ठीक है। तो इस तरह से जो है उनके निपुणता के कारण वो जो है द्रविडियंस को कहीं ना कहीं पीछे धकेलते चले गए। उसी क्रम में उनमें संबंध भी बना होगा और इस तरह से एक संकर प्रजाति जो है यानी कि जो है भारत में जो द्रविडियंस वो निग्रो प्रजाति के थे और इधर जो भूमध्य सागर की तरफ से आए थे भारत में सिंधु घाटी सभ्यता के को विकसित करने वाले, वो Caucasoid प्रजाति के मूलतः थे, ठीक है। तो इस तरह से Caucasoid और द्रविडियन का मिलन हुआ भारत में, अगर हम बात करें सेंट्रल इंडिया में या नॉर्दर्न इंडिया में, और उधर से फिर जो है वो नॉर्थ ईस्ट होते हुए या तिब्बत होते हुए, ठीक है ना, जो Mongoloid प्रजाति भी इन किए, ठीक है। और इस तरह से जो है यहाँ पे भारत में जो है Mongoloid, Caucasoid, Negroid सभी का मिक्सचर हो गया और भारत एक तरह से मानव जो प्रजाति के तौर पर हम देखें तो भारत बहुत ही डाइवर्सिफाइड एक कंट्री है, ठीक है। तो इसके बारे में हम विशेष में बात करेंगे हर रेसेस के और जो उनके क्लासिफिकेशन, उनके डिस्ट्रीब्यूशन की। तो अभी तो हम बस उत्पत्ति बताए जो किस तरह से जो हम अफ्रीका से अगर मानते तो अफ्रीका से माइग्रेट करते करते हम इंडस वैली तक पहुँचे और फिर गंगा के मैदानों में फैले और फिर कैसे जो है आपकी दक्षिणी भारत की जो मूल प्रजाति का इतिहास क्या है। और दूसरी तरफ ग्रिफिथ टेलर की बात करें तो कैसे जो है आपका उन्होंने कैस्पियन सागर के इर्द गिर्द मानव की उत्पत्ति मान के और फिर वहाँ से जो है लोग माइग्रेट करना शुरू किए।
ठीक है ना। और या फिर जो है इधर ऑसबर्न का माने तो किस तरह से मंगोल मंगोलिया और जो है तिब्बत में जो है उनकी उत्पत्ति हुई, लेकिन हिमालय के फॉर्मेशन, आल्प्स के फॉर्मेशन के कारण वो दूर माइग्रेट करते चले गए। तो मूल जो है इन सभी के कोर में एक बात तो समान है, जो मनुष्य की उत्पत्ति हर जगह पे एक साथ नहीं हुई, उनकी उत्पत्ति कहीं ना कहीं एक विशेष क्षेत्र में हुई जो उस समय जो है उनके लिए अनुकूल होगा। और फिर जैसे जैसे प्रकृति जो है प्राकृतिक परिवर्तन होता आया, ठीक है, जो क्लाइमेटिक कंडीशंस में चेंजेस वेरिएशंस आते गए, वैसे वैसे वो एक जगह को छोड़ के दूसरे जगह चलते गए, ठीक है, उनका रिहेबिलिटेशन होता चला गया और माइग्रेट करना शुरू किए। तो माइग्रेशन का प्रोसेस ये जो आज जो हम पढ़ते हैं माइग्रेशन, ठीक है, प्रवास, वह आज से नहीं है, बल्कि ये हमारा हमें एक गिफ्ट के तौर पर मिला हुआ है हमारे एंसेस्टर्स के से ही, ठीक है। तो वो जो है इस तरह से माइग्रेट करते चले गए दुनिया भर में और फिर धीरे धीरे वो एक दूसरे के संपर्क में आए, ठीक है। पहले तो उनकी जो है जहाँ जहाँ माइग्रेट किए वहाँ की जो भौगोलिक जो है परिस्थिति उन पर हावी हो गई और उनके स्ट्रक्चर में, उनके हाव भाव में, एटीट्यूड में, उनके कलर में जो चेंजेस लाया। और फिर जब वो एक जगह से और दूसरे जगह गए, दूसरे प्रजातियों के संपर्क में आए, तो दोनों के मिक्सचर से फिर एक तीसरी प्रजाति जन्म ली और इस तरह से मनुष्य का परिवार बढ़ता चला गया। और आज हम अपने उसी पैतृक परिवार को जो है उसी पैतृक मूल को कई भागों में बांट दिए। पहले तो रेसे रेसेज में बांटे, रेसेज लेकिन एक बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट था, लेकिन उसमें भी हम भेदभाव करने लगे, ठीक है ना। ब्लैक वर्सेज वाइट के वाइट के कॉन्फ्लिक्ट छिड़ गए, ठीक है। फिर उन्हीं रेसेज में हम जाति बना दिए, ठीक है, कई सारे कास्ट बना दिए, कास्टिज्म स्टार्ट हो गया, कई सारे धर्म बना दिए, रिलीजियस जो है आपके कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो गए। तो कहने का मतलब है जो हम थे तो एक ही, लेकिन अपने व्यक्तिगत स्वार्थों के वजह से, निजी स्वार्थ के वजह से हम खुद को कई भागों में बांट लिए, कई भागों में वर्गीकृत कर लिए, एक दूसरे से लड़ने लगे, कई तरह के कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो गए। और जो है हमारी एक बहुत ही जो हम हमारे पूर्वज बहुत संघर्ष करके हमें आगे बढ़ाए, आज हम अपने पूर्वजों के उन सेक्रीफाइसेस को कहीं ना कहीं भूल कर और अपने आप को, अपने खुद को कई सारे जो है क्लासेस में बांट कर अलग थलग से कर लिए हैं, ठीक है। हर स्टेटमेंट में हम इवन कि अगर खाली बैठते हैं तो दूसरे अपने ही प्रजाति के दूसरे लोगों की बुराई करना हमारा स्वभाव सा बन गया है, उन्हें मारना पीटना हमारा स्वभाव सा बन गया है, उन पर राजनीति करना हमारा स्वभाव सा बन गया है, ठीक है। जबकि बात तो यही है कि ट्रंप हो या मोदी हो या शाह हो या अफ्रीका के लोग हों या फिर जो है आपके पोलिनेशिया, मेलानेशिया या ऑस्ट्रेलिया के एब ओरिजिनल ट्राइब्स हों, हैं तो सभी एक ही, सभी का ओरिजिन एक ही है। हाँ, कुदरत ने उन्हें ज़रूर जो है भौगोलिक परिस्थितियों में अंतर किया, अलग-अलग भौगोलिक परिस्थितियों में पाला पोसा, इसलिए उनमें कुछ अंतर ज़रूर से आए, लेकिन हम चाहते तो उन अंतरों को कम कर सकते थे, लेकिन हमारे अंदर एक गलत फहमी बैठ गई जो हमें कुदरत ने सुपेरियर बना के भेजा और किसी को इन्फीरियर बना के भेजा। जी नहीं, वक्त हर किसी का आता है, समय भी बदलता है। और बहुत अच्छा लगा, और पता नहीं आपको कैसा लगा इस डिस्कशन में, आपने क्या-क्या समझा, लेकिन मेरे समझ से ये लेंदी तो वीडियो ज़रूर हुई, लेकिन बहुत ही यूजफुल वीडियो है और बहुत ही यूजफुल डिस्कशन भी हुआ है। आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं आपको कैसा लगा, ठीक है, हमारी ओरिजिन, हमारा इतिहास, ठीक है, कैसा हुआ। और हम, जी हाँ, जो प्रश्न हमने पूछा है ट्रंप के बारे में या शाह के बारे में, ज़रूर हमें बताएँ जो ये किस प्रजाति से, आप भी सोच के बताएँ वर्तमान आप किस प्रजाति से हैं। पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो हम अगले वीडियो में ज़रूर बताएंगे। कुछ क्राइटेरियाज, हिंट्स ज़रूर आपको देंगे जिनके आधार पे आप इजीली बता सकेंगे जो ये सभी किन किन प्रजाति से, मनुष्य की प्रजाति, मानव प्रजाति से बिलोंग करते हैं, ठीक है ना। तो चलिए फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। और रिक्वेस्ट है आप सभी से कि जो सब्सक्राइब किए हुए हैं मेरे चैनल को, वो प्लीज़ अगर बेल आइकन बटन नहीं दबाए हैं तो उसे आप प्रेस कर दें, ताकि हम जब कभी वीडियो अपलोड करें तो वो आप तक नोटिफिकेशन पहुंचे। और दूसरा कि सब्सक्राइब करके यूँ छोड़े नहीं, हमारे हौसला को प्रोत्साहित करें, हमें प्रोत्साहित करें, और हमारा प्रोत्साहन आपके जो है व्यू से मिलता है, आपके लाइक से मिलता है, आपके कमेंट से मिलता है। तो प्लीज़ आप उसे देखें वीडियोज़ को। अगर आपको कुछ गलत लगे, अगर उसमें जो है मैंने कुछ गलत कहा हो या फिर कुछ मिस्टेक्स हो, तो ज़रूर आप मुझे सजेस्ट भी करें, ठीक है। तो आपके लाइक या डिसलाइक का स्वागत है, लेकिन कुछ तो करें। So thank you so much. Next video में हम कंटिन्यू रहेंगे, बने रहिएगा हमारे साथ, कंटिन्यू रहेंगे जी क्राइटेरियाज, ओके, और basis of racial classification of human being और distribution of human being, okay. So thank you so much.